Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मैं लाली वर्मा आप सभी बारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। साथ ही साथ ये आशा भी करती हूँ कि आप सभी अब और अच्छे से अपना ख्याल रख रहे होंगे, क्योंकि परीक्षाएं आने वाली हैं बहुत नजदीक, जिनसे आपको अपने आप को स्वस्थ रखना है ताकि किसी भी तरह का हमें कमी ना रहे और हम अपने आप का ध्यान रखते हुए परीक्षाएं बहुत अच्छे से देकर आए। बेटा ध्यान रखिएगा कि जितने अच्छे से हम स्वस्थ रहते हैं ना, उतने अच्छे से हमारा मस्तिष्क काम करता है। तभी तो कहा गया है ना कि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का वास होता है, और इसीलिए मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि अपने आप का ख्याल रखिए। Magnet Brains है आपके लिए जो हर एक विषय की online school education 100% free provide करता है। साथ ही साथ यदि परीक्षाओं के बारे में मैं बात करूं तो अब आपके यस आपके लिए magnet brains पर हर एक विषय के सैंपल पेपर्स आ चुके हैं। साथ ही साथ आप देख सकते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स भी आ चुके हैं, प्रैक्टिस पेपर्स भी आ चुके हैं। और ये तो आपको पता ही है कि हर एक चैप्टर को फोर पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, जैसे पार्ट का सार, उसके बाद NCERT solutions, एमसीक्यूज और वन शॉट रिवीजन। तो बहुत ध्यानपूर्वक हर एक विषय के वीडियोस देखो ताकि आप परीक्षाओं में किसी भी तरह से भ्रमित ना हो और पूरे विश्वास के साथ परीक्षाओं में उत्तर लिखकर आओ और धूम मचा दो। प्रिय विद्यार्थियों, magnet brains आपके लिए है। अब तो आ गई है magnet brains पर बुक्स और ई बुक्स। बिल्कुल सही सुना है आपने, ई बुक्स, जिनको आप डाउनलोड करके बहुत अच्छे से अपने तरीके से पढ़ सकते हो, जब आपको समय मिले तब पढ़ सकते हो। मैं बता दूं आपको कि magnet brains की बुक्स रहेंगी लाइक this, कि उनमें रहेंगे NCERT solutions, ठीक है, साथ ही साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी रहेंगे और sample paper solutions भी रहेंगे, जिसमें आप बहुत अच्छे से हर एक विषय की पढ़ाई कर पाओगे और ना केवल अपनी बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी ही कर पाओगे, बल्कि आगे आने वाली जितनी भी प्रतियोगी परीक्षाएं होंगी ना, उनकी तैयारी भी आप इनकी हेल्प से बहुत अच्छे से कर पाओगे। तो ध्यान से देखो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, फॉर्म फिल करो और देखना फिर कि यस, ये बुक्स हैं सिर्फ और सिर्फ आपके लिए जो है भंडार, ज्ञान का खजाना, देखना जरूर। अब हम चलते हैं इस वीडियो की तरफ। कक्षा बारहवीं Hindi elective Magnet Brain sample paper solution for board exam paper number two मैं लेकर आई हूं आज, क्योंकि पेपर नंबर वन हम कर चुके हैं। I hope आप सभी ने वो पेपर देखा होगा और नहीं देखा है तो देख लीजिए, क्योंकि हम जितना अभ्यास करेंगे, जितनी प्रैक्टिस करेंगे, उतना ही हमें कॉन्फिडेंट आएगा, कॉन्फिडेंस आएगा और साथ ही साथ हम बहुत अच्छे से अपनी परीक्षाओं की तैयारी कर पाएंगे। सो चलते हैं हम और देखते हैं कि पेपर किस तरह से आ रहा है, किस तरह की हमें तैयारी करना है, ताकि हम पहले से ये बिल्कुल निर्धारित कर लें कि यस, हम कर रहे हैं तैयारी जीत की। 80 में से 80 नंबर लाना है आपको पूरे।
ये बिल्कुल गलतफहमी अपने मस्तिष्क में मत पालना कि भाई भाषा में कहाँ फुल मार्क्स मिलते हैं। मिलते हैं फुल मार्क्स, किसने कहा नहीं मिलते हैं, बस शर्ते कि आप किसी भी तरह की कोई मिस्टेक या गलती या कमी ना छोड़ो। और मैं आप पूरा पूरा भरोसा करती हूं आप पर कि आप जब बहुत अच्छे से ध्यान से देखते हैं और जब देखते हैं तो उनका अभ्यास करते हैं, बार बार देखो, ये मत सोचो कि अरे ये तो हमें पता है अब ये नहीं देख रहे हैं। जहां हमने थोड़ी सी लापरवाही अपने मस्तिष्क में लाई वहीं से हमारी जो अभ्यास है वो कम होता जाता है और सफलता के चांसेस भी बहुत कम हो जाते हैं। तो जी तोड़ के मेहनत करो, बहुत अच्छे से जुट जाओ और बहुत अच्छे से अंक लेकर आना, ठीक है। देखते हैं जो सामान्य और आवश्यक निर्देश हैं, कहने में तो ये सामान्य है लेकिन है आवश्यक, जो हमें असाधारण सी सफलता दिलाएंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि निर्धारित समय कितना मिलेगा। निर्धारित समय मिलेगा हमें तीन घंटे और पूर्णांक रहेंगे हमारे अस्सी, ठीक है। तीन घंटे में हमें अस्सी नंबर का पेपर सॉल्व करना है। देखने, पढ़ने और सुनने में बड़ा आसान लगता है कि तीन घंटे कर लेंगे ना, अस्सी नंबर ही तो है। बहुत से बच्चे ये भी सोच रहे हैं चालीस नंबर का तो है एमसीक्यूज, वो तो हम चुटकियों में कर लेंगे। नो नो नो, ऐसे आप बिल्कुल गलत फहमी में मत रहना बेटा। एमसीक्यूज जब हम उस कॉन्सेप्ट को क्लियरली समझ लेते हैं तब जाकर उसका हम सही टिक करके आते हैं, अन्यथा तुक्के पे तुक्का लगाएंगे तो सब कुछ तुक्के में चला जाएगा। अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो, अस्सी नब्बे पूरे सौ मत करना, अच्छे से पढ़ो, ध्यान दो, क्योंकि आपका कोर्स है उसी में से आने वाले हैं, ठीक है। आप बस अच्छे से देखो। तो तीन घंटे का पेपर है, अस्सी नंबर का पेपर है और हमारा जो प्रतिदर्श प्रश्न पत्र कहते हैं sample paper को हिंदी में, ठीक है। अब हम देखते हैं कि सामान्य निर्देश क्यों आवश्यक है। जो सामान्य निर्देश है वो बहुत अच्छे से आप रीडिंग टाइम जो आपको दिया जाएगा अलग से दस पंद्रह मिनट का, उसमें आप बहुत अच्छे से पढ़ लेना ताकि सब कुछ आपको क्रिस्टल क्लियर हो जाए यहां पर और किसी भी तरह का भ्रम ना रहे। पहला है, इस प्रश्न पत्र में दो खंड हैं, ठीक है। ये सबसे पहला पॉइंट है, आप याद रखो कि दो खंड दिए हैं। पहला खंड है आ और दूसरा खंड है बा, ठीक है। कुल है चौदह प्रश्न, कुल चौदह प्रश्न है। इनके आंतरिक बहुत सारे प्रश्न हैं, सब क्वेश्चंस हैं, उप प्रश्न हैं, लेकिन मेनली यदि प्रमुख रूप से देखा जाए तो चौदह प्रश्न हैं आपके दोनों खंडों को मिलाकर, खंड आ और खंड बा को मिलाकर चौदह प्रश्न है, ठीक है। अस्सी नंबर का पेपर है। खंड आ में सुनो, यहां पर खंड आ में दिए हैं अड़तालीस वस्तु परक प्रश्न। कितने दिए हैं खंड आ में? अड़तालीस वस्तु परक प्रश्न दिए हैं, जिनमें दिए गए निर्देशों का पालन करते हुए कुल 40 प्रश्नों के उत्तर आपको देना है। 48 में से कितने प्रश्नों का उत्तर देना है आपको? 40 प्रश्नों का उत्तर। तो 8 प्रश्नों की छूट या विकल्प तो हमको यहीं मिल गया है। यदि हम बहुत समझदारी से करेंगे ना तो हमारे 40 में से 40 नंबर 100% पक्का। यस, क्योंकि यहाँ कोई स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होगी, यहाँ कोई बिंदु, पूर्ण विराम, अल्प विराम के नंबर नहीं कटेंगे। सही है तो सही है और गलत है तो गलत, ठीक है। तो बहुत बेहतरीन तरीके से आप पढ़कर जाओ। देखो यहाँ पर 48 में 40 नंबर आपको आ, मतलब 40 प्रश्न आपको करना है और जो भी आपको लगे कि हाँ ये मेरा 100% सही आंसर है, उन 48 में से वही 40 प्रश्न आप करके आना, ठीक है। खंड बा की हम बात करें तो खंड बा में वर्णात्मक प्रश्न पूछे गए हैं, आंतरिक विकल्प भी दिए गए हैं, सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस। खंड आ भी 40 नंबर का, खंड बा भी 40 नंबर का। जब हम 48 में से 40 सही कराएंगे तो पूरे 40 नंबर हमारे पास। अब हम चलते हैं सब्जेक्टिव, जो कि प्रश्न पूछे जाएंगे, लेकिन एक और बात ध्यान रखना कि इनमें भी आंतरिक विकल्प दिए गए हैं। आंतरिक विकल्प मतलब प्रश्न दिए जाएंगे कि निम्नलिखित पांच प्रश्नों में से किन्हीं चार के उत्तर दीजिए। यह लिखा आ सकता है कि किन्हीं चार प्रश्नों में से तीन के उत्तर दीजिए, किन्हीं तीन प्रश्नों में से दो के उत्तर दीजिए। तो वो बहुत ध्यान से सुनना, ठीक है। आई I mean mean कि उसको पढ़ना, बहुत अच्छे से पढ़ लेना और तब कहीं जाकर आप उत्तर लिखना। बहुत हड़बड़ाहट में यदि आपने सोचा कि अरे बाप रे पांच प्रश्न करना है, पांचों के छोटे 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 लिखकर आ गए, ऐसा अक्सर हो जाता है, इसलिए मैं बता रही हूँ। और फिर आप कहते हैं जब डिस्कशन करते हैं आपस में या टीचर से, तो कहते हैं ओ मैडम अरे यार, अपने फ्रेंड से कहेंगे कि मुझे लगा पांच के पांच करना थे, अरे इसमें चार करना थे, ओ हो। सो, इसलिए मैं कह रही हूं बेटा कि आंतरिक विकल्पों पर जरूर ध्यान देना, ताकि आपको जो उत्तर सही से आ रहा हो उस उत्तर को आप लिखकर आओ और जो नहीं आ रहा है उसको छोड़ दो, ठीक है। अगला है निर्देशों को बहुत सावधानी से पढ़िए और उनका पालन कीजिए। निर्देशों को बहुत सावधानी से आपको पढ़ना है। देखो अक्सर क्या होता है, कहते हैं ना, आपने वो सुना होगा ना कि अरे किसी के सामने अपनी सफाई देने की कोशिश मत करो, क्योंकि लोग वही सुनते हैं जो सुनना चाहते हैं। तो अब हम क्या करते हैं, हम वही पढ़ रहेंगे जो हम पढ़ना चाहते हैं। नहीं, हम हमारे नजरिए से नहीं पढ़ना है, हमें परीक्षक के नजरिए से पढ़ना है कि पेपर है, परीक्षा है, पर इच्छा, दूसरे की इच्छा से हम यहाँ परीक्षा देने आए हैं। तो प्रश्न पत्र को उनके नजरिए से पढ़ना, बहुत ध्यानपूर्वक पढ़ना, तब जाकर आपको उत्तर, जब हम बहुत ध्यान से निर्देश पढ़ लेंगे ना तो आधा उत्तर तो हमें समझिए कि आधा जो प्रश्न है ना, आधा क्वेश्चन पेपर है, वो हमें अच्छे से समझ में आ गया उसी टाइम, ठीक है। नेक्स्ट है, दोनों खंडों के प्रश्नों के उत्तर देना अनिवार्य है। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ इसी के दे दो, 48 है तो 48 में से 48 आ जाएंगे मेरे यहाँ और बाकी के मैं यहाँ कर लूंगा, नहीं, यहां से भी आपको 40 नंबर मिलेंगे, यहां से भी आपको 40 नंबर मिलेंगे। तो खंड आ और खंड बा दोनों के उत्तर देना अनिवार्य है, कंपलसरी है।
यथासंभव दोनों खंडों के प्रश्नों के उत्तर क्रमशः लिखिए। कोशिश कीजिएगा, अपनी तरफ से पूरी पूरी कोशिश कीजिएगा कि जो रीडिंग टाइम रहेगा और जब आप क्वेश्चन पेपर को पढ़ रहे होंगे तो जिस तरह से क्वेश्चन पेपर सीरियल, जिस सीरियल में है, जिस क्रम में है, उसी क्रम में उत्तर दो, क्योंकि रीडिंग टाइम आपने अच्छे से यूटिलाइज किया, समझ गए हैं कि अब क्या है, कौन सा हमें करना है। कहीं भी क्वेश्चन पेपर पर कुछ लिखना मत, भूल कर भी भूल मत करना, क्वेश्चन पेपर पर कुछ भी टिक मार्क मत करना बेटा, अन्यथा कुछ केसेस वगैरह बन जाते हैं, ठीक है। अक्सर हम जो अपने आ, स्कूल में एग्जाम होते हैं, हम क्वेश्चन पेपर पर ही सॉल्व करने लगते हैं, मत करना ऐसा। क्वेश्चन पेपर पर कुछ भी नहीं लिखा होना चाहिए, ये भी नियम है, ठीक। तो यहाँ पर दोनों जो खंड रहेंगे, कोशिश करना कि जिस तरह से पेपर दिया है उसी तरह से हम आंसर लिखें, ताकि पता है इसका सबसे अच्छा परिणाम क्या होता है, इसका रिजल्ट ये आता है कि जब चेकर के पास हमारी कॉपी जाती है, जैसे हम ही अपनी बात करें, कभी मान लीजिए हम भी चले गए, तो जो कॉपीज या जो आंसर शीट हमारे पास आएगी बहुत अच्छे से सीरियल वाइज जिसमें उत्तर लिखे हैं ना, हम उसको पहले चेक करेंगे, यार ये अच्छा है, मूड भी अच्छा है, चलो कर देते हैं, अच्छा लिखा है बच्चे ने। और जहां पहले का, दूसरे का, तीसरा, छठे का, पांचवे का, पहला, ऐसा कुछ गड़बड़ कर दिया तो बड़ा दिमाग खराब हो जाता है। और एक बात मैं बता दूं जो अक्सर स्टूडेंट करते हैं, ये आपकी आंसर शीट है, मार्जिन दिया गया है, पता है बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, जैसे एमसीक्यूज लिखना है ना, तो यहाँ का, खा, गा, घा, ये इनके आंसर लिख दिए हमने, और फिर इसी में लाइन खींच देंगे हम हम यहाँ फिर से लिख देंगे एक दो तीन चार, फिर यहाँ और लिख देंगे एक दो तीन चार। ऐसी कंजूसी मत करना, बहुत अच्छे से साफ सुथरे वे में आप आंसर लिखकर आओगे, सिर्फ एक ही लाइन में आप लिखना, और जो भी विकल्प सही होगा उस विकल्प के साथ साथ उसमें जो वाक्य या शब्द दिया है वो भी लिखकर आना, ये नियम है। समझ में आया? एक ही पेज में बहुत सारे आंसर्स लिखने की कोशिश या भूल मत करना कि तीन कॉलम्स बना लिए और हम पेपर में लिखे जा रहे हैं, पीछे के सारे पेजेस ब्लैंक। पेपर को अच्छे से यूटिलाइज करना है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि एक ही पेपर में या एक ही पेज में हम सारा लिख दें। उससे भी बिल्कुल अच्छे से चेकर जो रहते हैं ना, बड़ी चिढ़ाती है कि ये क्या करके आए हैं बच्चे। चलो तो अब हम चलते हैं खंड आ का पहला प्रश्न, जो कि है हमारा दस नंबर। यस, ये है अपठित गद्यांश, ठीक है। तो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर सर्वाधिक उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प को चुनकर लिखिए। सर्वाधिक उपयुक्त उत्तर, जो सबसे सही उपयुक्त सही उत्तर होगा उस उत्तर को चुनकर लिखना है। दिया है ना यहां पर, सर्वाधिक उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प को चुनकर लिखिए। मतलब आप सिर्फ का लिखकर नहीं आएंगे, यदि उत्तर सही का है तो सिर्फ का लिखकर नहीं आएंगे, उसमें जो वाक्य लिखा है उसको भी आपको लिखकर आना है।
ठीक, इतना ध्यान देना। जो भी लिखा है, जैसे मान लो रामचरितमानस की रचना की गई है तुलसीदास जी, ठीक है, तुलसीदास जी ने, तो आपको यदि सही विकल्प है का तुलसीदास जी, तो आपको का के साथ साथ तुलसीदास जी भी लिखकर आना है। पढ़ते हैं अब हम गद्यांश। साहित्य की शाश्वतता का प्रश्न एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। साहित्य की शाश्वतता मतलब साहित्य ना कभी मरा है ना कभी मरेगा, अर्थात ना कभी उसका समापन हुआ है ना कभी होगा, वो हमेशा जीवित रहेगा। ठीक है, साहित्य की शाश्वतता का प्रश्न एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्या साहित्य शाश्वत होता है? हम्म, अभी बिल्कुल मेरे मस्तिष्क में भी यही आ रहा था, क्या साहित्य शाश्वत होता है? क्योंकि साहित्य क्या है? समाज का दर्पण, और समाज क्या है? मनुष्य। तो क्या मनुष्य शाश्वत होता है? नहीं, तो मनुष्य तो नश्वर होता है। आओ देखते हैं। प्रश्न आया कि क्या साहित्य शाश्वत होता है? यदि हाँ तो किस मायने में, कैसे, किस अर्थ में हम मान लें कि साहित्य शाश्वत होता है? शाश्वत मतलब जो हमेशा रहे। क्या कोई साहित्य अपने रचना काल के सौ वर्ष बीत जाने पर भी उतना ही प्रासंगिक रहता है? अब उनका यह है कि यदि हम साहित्य को कह रहे हैं कि ये शाश्वत है, हमेशा रहता है, तो एक सौ साल का एवरेज लेकर हम चलते हैं, तो क्या कोई भी साहित्य अपने सौ वर्ष बीत जाने पर भी उतना ही प्रासंगिक रहता है, उतना ही महत्वपूर्ण रहता है, उतना ही समाज के साथ कोरिलेट कर पाता है? ठीक है, जितना वह अपनी रचना के समय था। अपने समय के युग का निर्माता साहित्यकार क्या सौ वर्ष बाद की परिस्थितियों का भी युग निर्माता हो सकता है? अब जिस युग में जिसने साहित्य की रचना की होगी, तो क्या वो सौ वर्ष बाद क्या होने वाला है उसकी भी रचना कर सकता है? समय बदलता रहता है, परिस्थितियां और भावबोध भी बदलते हैं, साहित्य बदलता है और इसी के समानांतर पाठक की मानसिकता और अभिरुचि भी बदलती है। ठीक है, समय बदला, परिस्थितियां बदली, भावबोध बदले। भावबोध मतलब जो इमोशंस थे उनको समझने की कुशलता वो बदली, साथ ही साथ पाठक की मानसिकता और अभिरुचि भी बदली। अब जो पाठक क्या है, जो पढ़ने वाला, उसकी मानसिकता भी बदली, क्योंकि पहले कुछ और सोच थी। यदि हम पहले की यदि बात करें तो क्यों जनरेशन गैप आ जाता है, क्यों कम्युनिकेशन गैप हम कहते हैं कि अरे दादी के विचार हमारे विचारों से मेल नहीं खाते, या फिर क्या दादी आप भी, अरे जमाना ये है, मानो हमारी बात। मतलब विचारों में, मानसिकता में परिवर्तन तो आ रहा है। अभिरुचि, जो भी अभिवृत्ति है, अभिरुचि है, जो इंटरेस्ट है वो भी बदलते हैं।
ठीक है, अतः कोई भी कविता अपने सामयिक परिवेश के बदल जाने पर ठीक वही उत्तेजना पैदा नहीं कर सकती जो उसने अपने रचना काल के दौरान की होगी। तो कोई भी कविता हो या कहानी हो या समाज से रिलेटेड कोई बातें हों या किसी का इतिहास हो, तो वो उस तरह की परिस्थितियां उतना महत्वपूर्ण नहीं बना सकती हैं अपने आप को जितना कि वो अपने समय थी, क्योंकि उस समय का माहौल वैसा ही था। और अब सब कुछ बदल गया है, समय बदला, परिस्थितियां बदली, मानसिकता बदली, अभिरुचि बदली, विचार बदले, सब कुछ बदला है। ठीक है, वे मानते हैं कि साहित्यकार निरपेक्ष होता है और उस पर कोई भी दबाव आरोपित नहीं होना चाहिए। जो साहित्य की रचना करते हैं वो निरपेक्ष होते हैं, मतलब पक्षपात की भावना उनके मन में नहीं होती है। हर एक, चाहे वो किसी भी धर्म के लिए लिख रहे हो, किसी भी वर्ग के लिए लिख रहे हो, सबके लिए उनके मन में समान भाव रहते हैं। किसी भी वर्ग विशेष को लेकर रचना नहीं करते हैं साहित्यकार। ठीक है, निरपेक्ष होते हैं, मतलब पक्षपात रहित, और उस पर कोई दबाव आरोपित नहीं होना चाहिए। किंतु वे भूल जाते हैं कि साहित्य के निर्माण की मूल प्रेरणा मानव जीवन में ही विद्यमान रहती है। मनुष्य तो मनुष्य है, तो उसकी सबसे मेन इंस्पिरेशन है वो क्या है? मनुष्य की भावना। ठीक है, तो मूल प्रेरणा मानव जीवन में ही विद्यमान रहती है। जीवन के लिए ही उसकी सृष्टि होती है। तुलसीदास जब स्वांतः सुखाय काव्य रचना करते थे तब अभिप्राय यह नहीं रहता था कि मानव समाज के लिए इस रचना का कोई उपयोग नहीं है। जब उन्होंने रचना की स्वांतः, ठीक है, स्वांततः सुखाय काव्य रचना करते हैं, तब अभिप्राय यह नहीं रहता कि मानव समाज के लिए इस रचना का कोई उपयोग नहीं है, बल्कि उसके अंतःकरण में संपूर्ण संसार की सुख भावना एवं हित कामना सन्निहित रहती है। मतलब जब उन्होंने रचना की थी तो उसको कौन समझा होगा कि ये इस तरह की रचना है, लेकिन उनकी क्या भावना थी कि सबको लेकर, मतलब अंतःकरण में संपूर्ण संसार की सुख भावना और हित भावना को सोचकर या उस हित भावना को लेकर उन्होंने रचना की। जो साहित्यकार अपने संपूर्ण व्यक्तित्व को व्यापक लोक जीवन में सन्निविष्ट कर देता है, उसी के हाथों स्थायी एवं प्रेरणाप्रद साहित्य का सृजन होता है। समझ में आया? क्या आया कि जो साहित्यकार अपने संपूर्ण व्यक्तित्व को, जो उसकी पर्सनालिटी है, जो उसका, जो उसके विचार हैं, जो उसका रहने और सबका तरीका है, व्यक्तित्व मतलब पर्सनालिटी, तो जो साहित्यकार अपने संपूर्ण व्यक्तित्व को व्यापक मतलब पूरी तरह से लोक जीवन में सन्निविष्ट कर लेता है, मतलब पूरी तरह से लिप्त अपने आप को और समाज, अपने आप में और अपने आप को समाज में, ठीक है, उसी के हाथों स्थायी एवं प्रेरणाप्रद साहित्य का सृजन हो सकता है। जो सुख को भी समझे, जो दुख को भी समझे, जो हर एक वर्ग विशेष की भावनाओं को समझे, ऊंच नीच या किसी में भेदभाव ना करे, तो ऐसा ही जो रचनाकार है वो स्थायी रूप से सृजन कर सकता है साहित्य का।
ऐसा साहित्य केवल अपने ही समय में प्रासंगिक नहीं रहता बल्कि सदैव के लिए प्रासंगिक हो जाता है। ठीक है कि यदि साहित्यकार के मन में हर एक की भावनाओं को सम्मान देने की भावना उत्पन्न है या भावना है, या सब तरफ सब ओर ध्यान रखकर किसी भी तरह का स्वार्थ नहीं है, किसी भी तरह का पक्षपात नहीं है, यदि इस तरह की भावना से वो रचना करता है तो वो साहित्य हमेशा के लिए अर्थात शाश्वत हो जाता है। क्योंकि मनुष्य तो मनुष्य है, कहीं ना कहीं हम जो है भावनाओं से जुड़े हुए हैं। ठीक है, तो यहाँ यही कहा है और वो सदैव के लिए प्रासंगिक हो जाता है। चलते हैं पहले प्रश्न पर। अब देखती हूं कि आप उत्तर किस तरह से देंगे। पहला है, वर्तमान युग में पुराने साहित्य के प्रति लोगों की रुचि कम होने का क्या कारण है? अब वर्तमान, अभी की हम बात करें तो लोगों के मन में साहित्य के प्रति रुचि कम क्यों हो गई है, क्या कारण है? पहला है मनुष्य का स्वभाव। क्या मनुष्य का स्वभाव है इसका कारण कि वो साहित्य के प्रति कोई इंटरेस्ट नहीं रखता है? दूसरा खा है पाठक की अभिरुचि में परिवर्तन। क्या उसके इंटरेस्ट में कोई परिवर्तन आ गया है? या फिर गा संकुचित विचारधारा, क्या उसकी विचारधारा बहुत सीमित हो गई है, छोटी हो गई है? या फिर क्लिष्ट शब्दावली से मोहभंग, क्योंकि साहित्य में क्लिष्ट शब्दावली या साहित्यिक भाषा जो कठिन या जटिल शब्दों का प्रयोग होता है तो उससे उनका बिल्कुल मोह ही नहीं है भैया कि भाई मुझे नहीं पढ़ना। कौन सा रीजन हो सकता है? क्या मनुष्य का स्वभाव इसका कारण है इसलिए वर्तमान युग में नहीं पढ़ते लोग? पाठक की अभिरुचि में परिवर्तन आया है, संकुचित विचारधारा हुई है। किसके कारण साहित्य के प्रति लोगों की रुचि अब कम हो गई है? तो पाठक की अभिरुचि में परिवर्तन, क्योंकि यहाँ बात आई है किस क्यों पाठक की रुचि कम हो गई है, तो सबसे अच्छा जो विकल्प लग रहा है और यही है कि पाठक की अभिरुचि में आ गया है परिवर्तन, इसलिए वर्तमान में अब साहित्य के प्रति इतना इंटरेस्ट या इतनी रुचि नहीं रही है। ठीक है, याद रखना। अगला है साहित्य के प्रति पाठक का नित्य आकर्षण किस पर निर्भर करता है? अब यदि साहित्य है उसके प्रति अट्रैक्शन या आकर्षण किस पर निर्भर करता है? का साहित्य के कला पक्ष पर, उसमें कलात्मकता होनी चाहिए, खा लेखक के भावबोध पर, या फिर गा साहित्य में वर्णित जीवन मूल्य और उसकी कलात्मक अभिव्यक्ति पर, या फिर घा साहित्य में निहित उपदेश पर। तो किस तरह से पाठक के मन में साहित्य के प्रति आकर्षण उत्पन्न होता है बताइए? साहित्य में कला पक्ष होता है या लेखक का भावबोध होता है, या फिर साहित्य में वर्णित जो जीवन मूल्य हैं और उनकी जो कलात्मक तरीके से अभिव्यक्ति की गई है इस कारण उसके मन में इंटरेस्ट या आकर्षक लगता है उसको साहित्य, या फिर जो उपदेश दिए हैं उन पर।
सबसे सही जवाब होगा साहित्य में वर्णित जीवन मूल्य। जो भी बहुत अच्छे अच्छे जीवन मूल्य हैं या हम जिनको कह सकते हैं मोरल वैल्यूज, उनमें जो रहती रहती है ना वैल्यूज या मूल्य, वो हमें हर एक को बहुत ही अच्छे से शिक्षा प्रदान करती है। साथ ही साथ उनकी जो कलात्मक अभिव्यक्ति है, मतलब जो भी साहित्य में वर्णित है हमारे जीवन मूल्यों के बारे में, उनको उनका जो वर्णन है ना वो इतने कलात्मक तरीके से किया गया है ताकि सबका आकर्षण हो जाता है साहित्य पर, जो पढ़ना जानते हैं या जो पाठक वर्ग है। ठीक है, अगला प्रश्न है, जीवन के विकास में पुराने साहित्य का कौन सा अंश स्वीकार्य होगा? जीवन के विकास में, अब हमारा जीवन नित्य प्रतिदिन विकास करना चाहता है, विकास हम भी करना चाहते हैं, सब और विकास का बोलबाला है, तो जीवन के विकास में पुराने साहित्य का कौन सा अंश स्वीकार्य होगा? पुराने साहित्य का कौन सा, इनमें से कौन सा अंश स्वीकार्य होगा जीवन के विकास में? ऐसा कौन सा अंश होगा इनमें से जिनसे ये हम अनुमान लगा सकते हैं, ये पता लग जाएगा हमें कि हाँ इनसे जीवन में विकास तो होगा ही है साहित्य के माध्यम से। का है मनुष्य में आस्था व विश्वास जगाने वाला, खा है हमारी परंपराओं को वहन करने वाला, गा है मनुष्य की आदिम प्रवृत्तियों का निदर्शन जगाने वाला, या फिर घा नवीन जीवन मूल्यों के विकास में सक्रिय सहयोग देने वाला। यस, बिल्कुल सही जवाब यही है इसका सही जवाब कि जीवन के विकास में पुराने साहित्य में यदि नवीन जीवन मूल्यों के विकास में सक्रिय सहयोग लगा, कि है तो साहित्य पुराना लेकिन पूरी तरह से वो हमारा जो वर्तमान समय चल रहा है उसमें भी प्रासंगिक लग रहा है, तो वो साहित्य हमारे जीवन के विकास में हेल्पफुल होगा। क्लियर? तीन नंबर हो गए भैया पक्के हमारे, ठीक है। अगला है, कहने का तात्पर्य है कि विशेष प्रकार के साहित्य, देखो उसका वो भी दिया है रीजन। कहने का तात्पर्य यह है कि एक विशेष प्रकार के साहित्य श्रेष्ठ अस्तित्व मात्र से वह साहित्य हर युग के लिए उतना ही विशेष आकर्षण रखे, यह आवश्यक नहीं है। मतलब इसका एक्सप्लेनेशन दिया है कि नवीन जीवन मूल्यों के विकास में सक्रिय सहयोग देने वाला कैसे होगा। तो जब भी साहित्य की रचना की जाती है, ऐसा नहीं है कि जितने इंटरेस्ट और रोचक वो अपने समय में लगा था उतना ही इंटरेस्ट और रोचक या आकर्षक वो आगे आने वाले समय में लगे, लेकिन यदि आ, विशेष प्रकार के साहित्य के श्रेष्ठ अस्तित्व मात्र से वह साहित्य हर युग के लिए उतना विशेष आकर्षण रहे, यह आवश्यक नहीं है। यही कारण है कि वर्तमान युग में इंगला, पिंगला, सुषुम्ना, अनहद, नाद आदि पारिभाषिक शब्दावली मन में विशेष भाव उत्तेजन नहीं करती। पहले इन शब्दों के बड़े मतलब बहुत आ, उनके मायने रहा करते थे, लेकिन अब नहीं, कोई भावनाएं उत्पन्न नहीं होती है।
साहित्य की श्रेष्ठता मात्र ही उसके नित्य आकर्षण का आधार नहीं है कि किस तरह के शब्दों का प्रयोग है तो साहित्य श्रेष्ठ हो गया। नो, उसकी श्रेष्ठता का युग युगीन आधार है। वे जीवन मूल्य तथा उनकी अत्यंत कलात्मक अभिव्यक्ति जो मनुष्य की स्वतंत्रता तथा उच्चतर मानव विकास के लिए पथ प्रदर्शक का काम करती हैं। यदि साहित्य में कलात्मक अभिव्यक्ति हो जो मनुष्य की स्वतंत्रता तथा उच्चतर मानव विकास के लिए पथ प्रदर्शक का काम करे, तो ऐसा साहित्य हमेशा सबके लिए आकर्षक होगा। पुराने साहित्य का केवल वही श्री सौंदर्य हमारे लिए ग्राह्य होगा जो नवीन जीवन मूल्यों के विकास में सक्रिय सहयोग देगा। जो पुराना साहित्य है, भले ही वो सौ क्या हजार वर्ष पुराना हो, लेकिन वर्तमान परिप्रेक्ष्य में यदि वो हमें विकास की ओर ले जा रहा है या फिर उससे हम, हमारी जो पीढ़ी है उसका अनुसरण करते हुए अपने आप में सकारात्मक परिवर्तन ला रही है, तो वो हमारे लिए अवश्य सहायक होगा। कुछ लोग साहित्य की सामाजिक प्रतिबद्धता को अस्वीकार करते हैं। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। साहित्यकार निरपेक्ष होता है, किसी भी तरह का भेदभाव पक्षपात नहीं करता है, उस पर कोई दबाव आरोपित नहीं होना चाहिए। यह कौन मानता है? पहला है का समाज सुधारक। क्या समाज सुधारक मानते हैं कि भाई जो साहित्यकार है वो निरपेक्ष होता है और उस पर किसी भी प्रकार का दबाव नहीं होना चाहिए, वो पूरी तरह से स्वतंत्र होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि वो हर वर्ग के लिए अपने विचारों को स्वतंत्रता पूर्वक व्यक्त करता है। तो क्या समाज सुधारकों का यही कहना है? या फिर खा लेखक स्वयं, जो साहित्यकार स्वयं है, जो लेखक स्वयं है, वही मानता है कि भाई मैं तो पक्षपात नहीं करता हूं, मैं निरपेक्ष भाव से साहित्य की रचना करता हूं, ऐसा कुछ? या फिर गा साहित्य की सामाजिक प्रतिबद्धता को अस्वीकार करने वाले लोग, मतलब ऐसा भी है क्या जो अस्वीकार करने वाले लोग हैं उन्होंने कहा है? या फिर घा साहित्य की सामाजिक महत्ता को स्वीकार करने वाले लोग। यस, तो इसका उत्तर होगा कि साहित्य का निरपेक्ष होता है, उस पर कोई दबाव आरोपित नहीं होना चाहिए। चाहिए की बात है, तो ये कौन मानता है? साहित्य की सामाजिक प्रतिबद्धता को अस्वीकार करने वाले लोग, मतलब प्रतिबद्धता की भाई ये ऐसा ही होगा, ठोस होगा, इसमें ये होता है, इसमें अरे भाई ये ऐसा होता है, ये वैसा होता है। कुछ लोग ये भी हैं, नहीं नहीं इसमें तो सिर्फ इसी धर्म का। कुछ लोग ऐसे हैं जो उस चीज को नहीं मान रहे हैं, उनको लगता है कि कहते हैं ना कि यथा दृष्टि तथा सृष्टि, जिस नजर से हम दुनिया को देखते हैं दुनिया हमें वैसी ही नजर आती है। यदि हम अच्छे तो जग अच्छा। ये हमारे बड़े बुजुर्ग भी कहते हैं ना बेटा कि बेटा हम अच्छे तो जग अच्छा, अपने आप को सही रखो, बाकी सारी दुनिया अपने आप आपको अच्छी नजर आएगी। तो यहाँ पर साहित्य की सामाजिक प्रतिबद्धता को अस्वीकार करने वाले लोग ही हैं जो ये मानते हैं कि साहित्य का निरपेक्ष होता है, उस पर कोई दबाव आरोपित नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि यदि आरोपित हुआ, उस पर किसी भी तरह का दबाव हुआ, तो वो निरपेक्षता के साथ काम नहीं कर पाएगा। ठीक है, चलो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। साहित्य के निर्माण की मूल प्रेरणा किसमें विद्यमान रहती है? क्या है प्रश्न? साहित्य के निर्माण, किस तरह से साहित्य निर्मित होता है? क्या साहित्य किसी एक व्यक्ति की कल्पना है? क्या साहित्य किसी एक मस्तिष्क के विचारों की उपज है? या फिर साहित्य के निर्माण की मूल प्रेरणा किसमें विद्यमान रहती है? का है समाज में, खा है मानव जीवन में, गा है युगी युगीन परिस्थितियों में, जो युग में परिस्थितियां चल रही होती है उनमें, या फिर घा साहित्यिक विधा विशेष में। किसमें होता है कि जो मूल प्रेरणा होती है किस तरह से, बताइए मूल प्रेरणा क्या है? मानव जीवन में। अर्थात जिस तरह का, ये नहीं कहा उन्होंने कि लेखक के जीवन में या रचनाकार के जीवन में या साहित्यकार के जीवन में, साहित्य के निर्माण की मूल प्रेरणा किसमें विद्यमान है? मानव जीवन में। क्योंकि प्रेरणा या बुद्धिमान कौन है? मनुष्य। तो इसी के लिए साहित्य की रचना की गई, इसी ने साहित्य का अनुसरण करके अपने जीवन को ऊंचाइयों तक भी ले गए। ठीक है, जो महान साधारण से असाधारण बन जाते हैं, जो सामान्य व्यक्ति से महान व्यक्ति में शामिल हो जाते हैं, किस आधार पर? विचारों के आधार पर, कर्मों के आधार पर। और साहित्य क्या बताता है? यही तो बताता है, जो हो चुका है उसको बताया, जो होने वाला है उसको बताया, या फिर जो कल्पना की जा सकती है समाज के हित या कल्याण के लिए जो कार्य किए जाते हैं उनको बताता है। तो यहाँ पर यही है कि मानव जीवन में जिस सबसे बड़ी साहित्य के पीछे प्रेरणा है मानव जीवन। यदि मनुष्य जीवन नहीं होता तो बिल्कुल साहित्य भी नहीं होता। समझ में आया? चलो तो अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, स्थायी एवं प्रेरणाप्रद साहित्य का निर्माण किस प्रकार का साहित्यकार कर सकता है? क्या प्रश्न दिया है बेटा? स्थायी एवं प्रेरणाप्रद, मतलब जो साहित्य स्थायी हो और प्रेरणाप्रद भी हो, तो इस तरह के साहित्य का निर्माण किस तरह का साहित्यकार कर सकता है? उस साहित्यकार में कौन से गुण होना चाहिए ताकि उसका साहित्य स्थायी भी हो और प्रेरणा स्रोत भी हो? तो पहला है का साहित्य शास्त्र के ज्ञान से पूर्ण, जो साहित्यकार साहित्य के शास्त्र से पूर्ण रूप से ज्ञाता होगा उसका वो करेगा। खा है अपने व्यक्तित्व के प्रति पूर्ण सचेत, क्या वो इस तरह के साहित्य के निर्माण करेगा जो अपने व्यक्तित्व के प्रति पूर्ण रूप से सचेत होगा? या फिर गा जीवन मूल्यों से अवगत जो साहित्यकार होगा वो इस तरह के साहित्य की रचना करेगा? या फिर घा अपने व्यक्तित्व का विस्तार कर उसे लोक जीवन में सन्निविष्ट करने वाला, क्या कोई साहित्यकार जब अपने ही व्यक्तित्व का विस्तार करेगा, जीवन मूल्यों को अपनाएगा, सच्चाई और सभी तरह के जो वैल्यूज हैं, मूल्य हैं, उनको अपने अंदर सन्निविष्ट करेगा, तो क्या इस तरह का साहित्यकार एक स्थायी और प्रेरणाप्रद साहित्य की रचना कर पाएगा? बिल्कुल सही जवाब है, यही है सही जवाब कि एक स्थायी एवं प्रेरणाप्रद साहित्य का निर्माण अपने व्यक्तित्व का विस्तार कर उसे लोक जीवन में सन्निविष्ट करने वाला साहित्यकार ही कर सकता है। ठीक है, याद रखिएगा।
छह नंबर हो गए हमारे बहुत बहुत पक्के पक्के। अब चलते हैं हम सातवें प्रश्न की ओर। तुलसीदास की काव्य रचना का आधार क्या है? तुलसीदास जी, गोस्वामी तुलसीदास जी, रामचरितमानस के रचनाकार गोस्वामी तुलसीदास जी। ठीक है, तो पूछा गया है कि तुलसीदास की काव्य रचना का आधार क्या है? का राम की भक्ति, ख हनुमान की वीरता, या फिर ग स्वांतः सुखाय, या फिर घ हित कामना। हमें देना है अपने गद्यांश के आधार पर जो सबसे सही विकल्प हो वही आंसर हमें चुनना है। तो हमने तुलसीदास जी से संबंधित अभी पढ़ा था, तो उसका सही जवाब है स्वांतः सुखाय, मतलब सभी तरह से आराम, सुख, शांति का जीवन जीना ही तुलसीदास जी की रचना का मूल आधार रहा है। और उन्होंने अपने रामचरितमानस, जो कि महाकाव्य है, हिंदू धर्म का पवित्र ग्रंथ है, उन उसमें भी उन्होंने श्री राम चंद्र के पवित्र जीवन के बारे में ही उल्लेख किया है। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम को बहुत ही सुंदर तरीके से रचना की है इसकी, जो कि हम सब के लिए प्रेरणा स्रोत है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन साहित्य के संदर्भ में, देखो यहाँ क्या लिखा है, असत्य है। अब हमें ऐसा वाक्य या कथन छांटना है जो साहित्य के संबंध में गलत हो, असत्य हो। का है साहित्य शाश्वत होता है, खा है साहित्य की श्रेष्ठता जीवन मूल्य और उनकी कलात्मकता पर निर्भर करती है। एक लिखा है साहित्य शाश्वत होता है, दूसरा है साहित्य की श्रेष्ठता जीवन मूल्य और उनकी कलात्मकता पर निर्भर करती है, या फिर ग साहित्य की सृष्टि जीवन के लिए होती है, या फिर घ पुराना साहित्य ग्रहण करने योग्य नहीं है। तो क्या है, असत्य छांटना है, सत्य नहीं छांटना है। मतलब तीन है सत्य, एक है असत्य। तो साहित्य के संबंध में जो गलत है कि पुराना साहित्य ग्रहण करने योग्य नहीं है, ये गलत है, क्योंकि ऐसा नहीं कहा जा सकता कि पुराना साहित्य है हम उसे ग्रहण नहीं करना चाहिए, या आजकल या वर्तमान में या कभी भी किसी को उसको ग्रहण नहीं करना चाहिए। बिल्कुल करना चाहिए, बशर्ते कि उसमें इस तरह के जीवन मूल्य शामिल हो, और अक्सर जीवन मूल्य तो शामिल रहते ही हैं। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। सामयिक परिवेश के बदल जाने पर कविता पर क्या प्रभाव पड़ता है? सामयिक परिवेश के बदल जाने पर कविता पर क्या प्रभाव पड़ता है? सामयिक परिवेश समझते हो कि मान लीजिए अभी मैं एक कविता की रचना करूं तो मेरी जो कल्पनाएं होंगी वो किस आधार पर होंगी? वर्तमान में क्या चल रहा है, क्या घटित हो रहा है, तो मेरी वर्तमान की जो सोच है या विचार है उसी के आधार पर मेरी रचना होगी। तो यहां पर लिखा है कि सामयिक परिवेश के बदल जाने पर, अब मान लो ऐसा होता तो नहीं है, लेकिन मान लो भाई मैं सौ साल जीऊं या मैं चली जाऊं, लेकिन सौ वर्ष बाद क्या मेरी कविता की उतनी ही महत्ता होगी? क्या मेरी कविता उतनी ही मूल्यवान होगी जितनी की सौ वर्ष पहले थी? बताइए। तो सामयिक परिवेश के बदल जाने पर कविता पर क्या प्रभाव पड़ता है? पहला है, कविता अपने रचना काल जैसी उत्तेजना पैदा नहीं कर पाती। दूसरा खा है, कविता विभिन्न परिवेशों में अपनी पहचान बनाए रखती है। तीसरा गा है, कविता को उतना ही महत्व मिलता है जितना अपने समय में मिलता था। या फिर घा, कविता के अर्थ परिवर्तित हो जाते हैं। बताइए, क्या अपना समय बीत जाने पर भी कविता होती है कुछ? तो सामयिक परिवेश के बदल जाने पर कविता अपने रचनाकाल जैसी उत्तेजना पैदा नहीं कर पाती। जो उसके अपने काल में जिस तरह से उसने ओ जी ओ, या वीरता की हो या भावनाओं की हो या करुणा की हो, तो जो वक्त उस समय चल रहा होता है उसी का प्रभाव अधिक दिखाई देता है, लेकिन अब वो वक्त बीत जाता है तो उतना प्रभाव तो नहीं होता। <clears throat> दसवां प्रश्न, फिर हमारे दस नंबर पक्के। प्रश्न है, प्रस्तुत गद्यांश किस विषय वस्तु पर आधारित है? क, कला के महत्व पर, ख, साहित्य और समाज पर, ग, साहित्य की प्रासंगिकता पर, या फिर घ, साहित्यकार के दायित्व पर। यस, तो जो हमारा गद्यांश है वो साहित्य की प्रासंगिकता पर आधारित है कि जो साहित्य की प्रासंगिकता है, क्या साम, सामयिक जो काल चल रहा होता है उसका जो जिस काल में साहित्य की रचना की गई तो क्या उसी की तरह उसका महत्व बहुत समय बीत जाने के बाद भी होता है? इसी पर हमारा ये जो गद्यांश था वो आधारित था। ठीक है, हो गए दस नंबर, वेरी गुड। अब हम चल रहे हैं दूसरे प्रश्न की ओर जो है आठ नंबर का। ठीक है, गद्यांश था पूरे दस नंबर का, काव्यांश है आठ नंबर का, दस नंबर हमें मिल चुके हैं। अब हम चलते हैं आठवें नंबर की ओर। नीचे दो अपठित काव्यांश दिए गए हैं, किसी एक काव्यांश पर आधारित प्रश्नों के सर्वाधिक उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प चुनकर लिखिए। लिखा रहता है ना कि चुनकर लिखिए, मतलब आपको विकल्प में जो दिया है ना, जो भी शब्द सही होगा या जो भी वाक्य सही होगा, जो भी कथन सही होगा, तो क ख ग घ के साथ साथ वो वाक्य, कथन या शब्द भी लिखकर आना है। ठीक है, तो दो काव्यांश हैं, परीक्षा में आपको इन दोनों में से कोई एक करना होगा, लेकिन यहां पर हम दोनों का अभ्यास करेंगे। तो देखते हैं। एक बार मुझे आंकड़ों की उल्टियां होने लगी, एक बार मुझे आंकड़ों की उल्टियां होने लगी, गिनते गिनते जब संख्या करोड़ों को पार करने लगी, मैं बेहोश हो गया। होश आया तो मैं अस्पताल में था।
एक बार मुझे आंकड़ों की उल्टियां होने लगी, गिनते गिनते जब संख्या करोड़ों पार कर चुकी या करने लगी, मैं बेहोश हो गया और होश आया तो मैं अस्पताल में था। खून चढ़ाया जा रहा था, ऑक्सीजन दी जा रही थी कि मैं चिल्लाया, डॉक्टर मुझे बुरी तरह हंसी आ रही है, ये हंसाने वाली गैस है शायद। <laughs> जब खून चढ़ाया जा रहा, ऑक्सीजन चढ़ाया जा रहा तो मुझे हंसी आने लगी और मैं कहने लगा कि क्या आप मुझे कुछ ऐसी गैस दे रहे हैं जिससे मुझे हंसी आए? प्राण बचाने वाली नहीं, तुम मुझे हंसने पर मजबूर नहीं कर सकते। इस देश में हर एक को अफसोस के साथ जीने का पैदाइशी हक है, वरना कोई माने नहीं रखते हमारी आजादी और प्रजातंत्र के। बोलिए नहीं। नर्स ने कहा बेहद कमजोर हैं आप, बड़ी मुश्किल से काबू में आया है रक्तचाप। नर्स क्या बोली? रक्तचाप मतलब ब्लड प्रेशर। डॉक्टर ने समझाया आंकड़ों का वायरस बुरी तरह फैल रहा है आजकल, सीधे दिमाग पर असर करता, भाग्यवान है आपकी बच गए, कुछ भी हो सकता था आपको। सन्निपात की आप बोलते ही चले जाते या पक्षघात की हमेशा के लिए बंद हो जाता आपका बोलना। मस्तिष्क की कोई भी नस फट सकती थी। इतनी बड़ी संख्या के दबाव से हम सब एक नाजुक दौर से गुजर रहे हैं, गुजर रहे। तादाद के मामले में उत्तेजना घातक हो सकती है। आंकड़ों पर कई कोई दवा काम नहीं करती। ठीक है, शांति से काम ले। अगर बच गए आप तो करोड़ों में एक होंगे। अचानक मुझे लगा खतरों से सावधान कराते की संकेत चिन्ह में क्या दिखा? यस, बदल गई थी डॉक्टर की सूरत। और मैं आंकड़ों का कांटा चीखता चला जा रहा था कि हम आंकड़े नहीं आदमी हैं। किस तरह से जीवन की कश्मकश में व्यक्ति उलझ जाता है, किस तरह से अपने जीवन के संघर्ष में व्यक्ति जब तक जीता है पता नहीं कौन-कौन से क्रियाकलापों में शामिल होकर अपने आप को कैसे उलझा लेता है। कोई लालच के दलदल में फंस जाता है तो कोई पैसे धन संपत्ति के या शोहरत जो कहते हैं ना उसके पीछे भागता रहता है। इस तरह से अपने आप को ही भूल जाता है व्यक्ति की आखिर ये कैसी मंशा है, क्यों व्यक्ति अपने जीवन को आसान तरीके से व्यतीत नहीं करना चाहता। ठीक है, अब चलते हैं हम प्रश्नों की ओर। अब देखते हैं प्रश्न, डॉक्टर के अनुसार आंकड़े क्या कर सकते हैं? क्या कहा था डॉक्टर ने?
का बहुत अधिक चिंताग्रस्त कर सकते हैं, खा बहुत अधिक उत्तेजित कर सकते हैं, उत्तेजित मतलब होता है एक्साइटेड, ठीक है। गा आंकड़ों की तदनुसार इंसान का मूल्य घट बढ़ सकता है। आंकड़े के अनुसार, आंकड़े ये भी है कि भाई तुम्हारा मूल्य या जो वैल्यू है वो कम भी हो सकती है, बढ़ भी जा सकती है। या फिर घा चित्त भ्रांत कर अंड बंड बकने पर मजबूर कर सकते हैं। मतलब चित्त भ्रांत मतलब जो मन और मस्तिष्क है उसमें पूरी तरह से आ, मतलब काबू में ना रहना, अपने नियंत्रण में ना रहना, कुछ भी कहना, कुछ भी, जैसे नहीं व्यक्ति जब क्रोध में आता है तो कुछ भी कह देता है, फिर कहता है सॉरी यार मैं गुस्से में था, है ना। तो अब देखते हैं कि डॉक्टर के अनुसार आंकड़े क्या करते हैं, चित्त भ्रांत कर अंड बंड बकने पर मजबूर कर सकते हैं। इसलिए हमें हमेशा अपने आप को नियंत्रित करने का पूरी तरह से प्रयास करते रहना चाहिए। यदि हमने अपने आप को नियंत्रित नहीं किया तो कभी भी हमें कहीं पर भी हार स्वीकार करनी पड़ सकती है और किसी के भी समक्ष नीचा मुंह या सिर झुकाकर रहना पड़ सकता है, ठीक है। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, कविता का सटीक केंद्रीय भाव किसे कहा जा सकता है? मतलब एकदम से सटीक केंद्रीय भाव क्या है कविता का, केंद्र बिंदु, केंद्रीय भाव क्या हो सकता है? का है इंसान का अस्तित्व, उसकी सोच व भावनाएं अब एक आंकड़ा मात्र रह गई हैं, क्या ये इसका केंद्रीय भाव है? खा आंकड़े मानवता की बारीकियों व अन्य सामाजिक पहलुओं का समावेश नहीं है। गा अफसोस के साथ जीने का अधिकार जन्म सिद्ध है। या फिर घा इंसान के गुण, प्रतिभा एवं विशेषताएं आज की स्थिति में गौण हो गए हैं। गौण मतलब होता है सेकेंडरी, ठीक है, इसको आप कह सकते हैं सेकेंडरी हो गए हैं क्या आजकल, बताइए। तो अब चलते हैं हम सही उत्तर की ओर कि कविता का सटीक केंद्रीय भाव इंसान का अस्तित्व, उसकी सोच और भावनाएं अब एक आंकड़ा मात्र रह गई हैं, कुछ नहीं है, सिर्फ सब कुछ पैसा पैसा करते हैं। क्यों पैसे पर भैया? सब कुछ ऐसा हो गया कि सब कुछ मतलब लाभ हानि, फायदा नुकसान, इसी पर अटक कर रह गया। अर्थात कहते हैं ना कि आजकल संबंध भी उन्हीं से मधुर हैं जिनसे मुनाफा अधिक है। तो आजकल के लोग व्यवहारिक नहीं, व्यवसायिक हो गए हैं, ठीक है। चलते हैं आगे। प्रश्न है, अफसोस के साथ जीने का पैदाइशी हक संविधान में दिए किस अधिकार के अंतर्गत आएगा? संविधान में जो अधिकार दिए हैं हमारे फंडामेंटल राइट्स, तो अफसोस के साथ जीने का पैदाइशी हक का अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, खा शोषण के विरुद्ध अधिकार, या फिर गा संवैधानिक उपचार, या फिर घ संस्कृति व शिक्षा। तो अफसोस के साथ जीने का पैदाइशी हक संविधान में निहित अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत आएगा।
अगला प्रश्न है, आंकड़ों की उल्टियां से कवि का क्या तात्पर्य है? क्या कहना चाहते हैं कि आंकड़ों की उल्टियां होने लगी, फिर वो अस्पताल में पहुंचे, ये क्या क्या कहना चाहते हैं कवि? का है आंकड़े इतने अधिक थे कि दिमाग उन्हें स्वीकार ही नहीं कर रहा था। खा आंकड़े इतने सटीक थे कि लेखक का दिमाग भ्रमित हो गया था। गा आंकड़ों में निहित निष्कर्ष अत्यंत खेदजनक व उपायहीन थे। या फिर घा आंकड़े इतनी तेजी से बढ़ रहे थे कि सन्निपात का रोग हो सकता था। बताओ, आंकड़ों की उल्टियों से आशा है कि आंकड़े इतने अधिक थे कि दिमाग उन्हें स्वीकार ही नहीं कर पा रहा था। जब यहां से यहां से यहां से यहां से जब बारिश सी होने लगती है तो दिमाग नहीं समझ पाता कि मैं क्या करूं, क्या सोचूं, क्या नहीं। इसलिए मतलब आंकड़े की उल्टियां नहीं डाइजेस्ट हो रहा है ना वो। अगला है, तादाद के मामले में उत्तेजना घातक हो सकती है। पंक्ति का सही भावार्थ हो सकता है। तादाद के मामले में उत्तेजना घातक हो सकती है। का तादाद है वो, तादाद नहीं तादाद, ठीक है। तादाद, तादाद जो है, तादाद क्या है? तादाद घातीय प्रकार से वृद्धि कर उत्तेजित कर देती है। या फिर खा तादाद द्वारा जनित उत्तेजना प्राणनाशक हो सकती है। या फिर गा समझदार लोग तादाद की घात से प्रभावित नहीं होते। या फिर घा उत्तेजना की तादाद मनुष्य के पतन का एक मुख्य कारण हो सकती है। तादाद कहते हैं ना, अरे कितनी तादाद में आज लोग उपस्थित हैं। तादाद का अर्थ संख्या, तादाद मतलब बहुत सारी संख्या, ठीक है। तो तादाद के मामले में तादाद द्वारा जनित उत्तेजना प्राणनाशक भी हो सकती है। भीड़, तादाद, इतनी भीड़, जब भीड़ अपना कुछ ऐसा काम कर देती है ना जिसमें किसी को पहचानना मुश्किल है, तो उस भीड़ को काबू करना कितना मुश्किल होता है। इसी तरह से यदि विचारों की उधेड़ बुन लगी रहेगी, ये ये दुनिया भर की बातें, तो खुद को नियंत्रण करना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। अगला प्रश्न है, आंकड़ों का वायरस बुरी तरह फैल रहा है आजकल। पंक्ति में आंकड़ों के किस प्रभाव की बात कही गई है? का बड़ी मात्रा में तथ्य असलियत को भांप लेते हैं। खा बड़ी बड़ी मात्रा में तथ्य लोगों का दिमाग खराब कर देते हैं। गा बड़ी मात्रा में तथ्य भी एक प्रकार का वायरस ही है। या फिर घा बड़ी मात्रा में तथ्य उत्तेजित कर देते हैं। क्या हो जाता है? आंकड़ों का वायरस बुरी तरह फैल रहा आजकल, बड़ी मात्रा में तथ्य लोगों का दिमाग खराब कर देते हैं। जब हद से अधिक आंकड़े आ जाएं, ठीक है, तो वो दिमाग खराब कर देते हैं।
अगला प्रश्न है, हमारी आजादी और प्रजातंत्र मायने तभी रखते हैं जब का पैदाइशी हक दिए जाए, खा हंसने पर मजबूर ना किया जाए, ग अफसोस के साथ जीने दिया जाए, या फिर घ अपनी मर्जी से जीवन जीने दिया जाए। तो हमारी आजादी और प्रजातंत्र के मायने तभी रखते हैं जब पैदाइशी हक दिए जाएं। ठीक है, यही बताया है। अगला है नाजुक दौर से कवि क्या कहना चाहता है। मतलब नाजुक दौर से कवि कहना चाहता है कि का सत्य बहुत कठिन है। नाजुक दौर मीन्स कौन सा? सत्य कठिन है। खा सांच को आंच नहीं। ग आंकड़े बहुत ज्यादा हैं और सत्य कम है। घ सर्वेक्षणों ने मानसिक परेशानियां पैदा कर दी हैं। कहीं ये आंकड़े आ जाते हैं, कहीं वो आंकड़े आ जाते हैं, कहीं जनसंख्या के तो कहीं डिस्क्रिमिनेशन के, बहुत सारे सब कुछ, कहीं व्यापार में तो कभी लाभ मुनाफा हानि, सब कुछ क्या क्या होने लगता है। तो नाजुक दौर से कवि का है कि आंकड़े बहुत ज्यादा हैं और सत्य कम है। ठीक है, तो आठ नंबर की बात थी, हो गए आठ प्रश्न। अब हम चलते हैं दूसरे काव्यांश की तरफ, जो परीक्षा में आपको अथवा में आएगा, या तो आपको ऊपर वाला करना होगा या नीचे वाला। तो यहां पर हम दोनों की बात करते हैं। कितने दिनों बाद आज फिर जब तुमसे सामना हुआ उस भीड़ में अकस्मात। अकस्मात मतलब होता है अचानक। क्या होता है बेटा? अकस्मात का अर्थ होता है अचानक। ठीक है, कितने दिनों बाद आज फिर जब तुमसे सामना हुआ उस भीड़ में अकस्मात, जहां इसकी कोई आशंका ना थी, तो मैं कैसा अचकचा गया, रंगे हाथ पकड़े गए चोर की भांति। तुरंत अपनी घोर अकृतज्ञता का भान हुआ। मतलब अकृतज्ञता मीन्स कृतज्ञता होता है उपकार मानना। जैसे हम पर किसी ने बहुत अच्छे हमारी हेल्प की, जरूरत पड़ने पर हमारी सहायता की, तो हमें उस व्यक्ति के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करनी चाहिए। यदि किसी ने हमारी सहायता की, हमारी मदद की, हमारे लिए भलाई सोची, हित किया हमारा, और यदि हम उसके प्रति अपने आ, मन में आभार की भावना ना लाएं या उसके प्रति आभार व्यक्त ना करें, तो हम कैसे हो जाएंगे? अकृतज्ञ। और इसका एक और शब्द होता है कृतघ्न। ठीक है, कृतघ्न, इसका विलोम होता है कृतज्ञ। कृतज्ञ मीन्स होता है उपकार मानने वाला। ठीक है, उपकार मानने वाला। और कृतघ्न मीन्स होता है उपकार ना मानने वाला, उपकार ना मानने वाला। ठीक, तो अब देखो यहां पर कितने दिनों बाद आज फिर जब तुमसे सामना हुआ उस भीड़ में अकस्मात, जहां उस इसकी कोई आशंका ना थी, <laughs> तो मैं कैसा हचकचा गया। अक्सर घबरा कौन जाते हैं? जो कुछ तो कमी थी या कुछ तो उनमें चोर, चोर का मतलब ये नहीं कि किसी सामान को चुराना, किसी बात से जी चुराना, काम से जी चुराना, सब कुछ इसी के अंतर्गत आता है। तो मैं कैसा हचकचा गया, रंगे हाथ पकड़ गए चोर की भांति। तुरंत अपनी घोर अकृतज्ञता का भान हुआ, मतलब तुरंत मेरी घोर अकृतज्ञता का भान हुआ कि मैं, अच्छा ये वही व्यक्ति हैं, जैसे किसी व्यक्ति ने किसी के संकट आने पर उसकी धनराशि से कुछ सहायता की, ठीक है। अब जब उसको जरूरत हुई तो उसी के धनराशि लौटाने में दूसरा व्यक्ति आनाकानी कर रहा है, यदि फोन लगाया जा रहा है तो फोन उठाना भी बंद कर दिया है और मैं ऐसे छोड़ दिया कि भाई मैं तो यहां हूं ही नहीं, मैं तो कहीं गया। और अचानक से किसी भीड़ में ये और इस व्यक्ति की आमना सामना हो जाए, तब ये दूसरा वाला व्यक्ति क्या सोचेगा, यही बताया है, ठीक है। फिर है लज्जा से मस्तक झुक गया अपने आप, अपने आप समझ में आएगा कि मैंने क्या कहा था, मेरा झूठ पकड़ा गया और इस व्यक्ति ने मेरे साथ इतना अच्छा किया था और मैंने मतलब खुद से नजरें नहीं मिला सकने वाली स्थिति। याद पड़ा तुमने ही दिया था वह बोध जो प्यार के उलझे हुए धागों को धीरज और ममता से संवारता है। दी थी वह करुणा जिसके सहारे आत्मियों के असहाय आघात सहे जाते हैं, सहे हो जाते हैं, और वह अकुंठित विश्वास कि जीवन में केवल प्रवंचना ही नहीं है। अब वो बताया जा रहा है कि देखो तुमने क्या क्या कहा था, वो सब कुछ बताया जा रहा है। अंतर की अकिंचनताएं, मैं अकिंचन मतलब पूरी जो अपने आप को मतलब नहीं कि भाई मैं तो अकिंचन हूं, मैं मैं बहुत छोटा हूं आपसे, ठीक। तो अंतर अंतर की अकिंचनताएं प्रतिष्ठित सहयोग की कुटिलता ही नहीं है। किसी क्षणिक सिद्धि दंभ में शिखर की छाती कुचलने को उद्यत बोनों का अहंकार ही नहीं है। जीवन में और भी कुछ है। तुम्हारी ही दी हुई थी वह अनन्य अनुभूति कि वर्षा की पहली बौछार से सिर चढ़ी धूल के दबते ही खुली निखरने वाली आकाश की शांतिदायिनी अगाध नीलिमा। वर्षों बाद अचानक अकारण ही मिला किसी की अम्लान मित्रता का संदेश, दूर रहकर भी साथ साथ एक ही दिशा में चलते हुए सहकर्मियों का आश्वासन। ये सब भी तो जीवन में है, तुमने कहा था यह सब, ये सब कुछ अब वो बताए जा रहे हैं। ना जाने और क्या क्या मुझे याद आया और एक अपूर्व शांति से परिपूर्ण हो गया मैं जब आज अचानक ही भीड़ में इतने दिनों बाद तुमसे यो सामना हो गया, ओ मेरे एकांत। ठीक है, यहाँ किसकी बात की गई है? जब मैंने अपने आप को देखा, जब मैं अपने आप से मिला तो मैं स्वयं ये सोचने लगा कि मैं वही हूं। मतलब देखो, यदि एक बात की जाए कि बच्चे का जन्म हुआ, वो अबोध बालक है, युवावस्था में आया, किशोरावस्था में आया, युवावस्था में आया, मतलब नहीं कि लड़कपन खेल में खोया, जवानी नींद भर सोया, बुढ़ापा देख कर रोया। <laughs> सजन रे झूठ मत बोलो, अंत में तो खुदा के पास जाना ही है। तो ये सारी बातें हैं कि जब मैंने जो पीछे मुड़ के देखा बुढ़ापे की कगार में, आई सीधी राह से गई न सीधी राह, सुषुम सेतु पर खड़ी थी बीत गया दिन आह, जेब टटोली कौड़ी ना पाई, माझी को दूं क्या उतराई। मतलब जैसे ही बुढ़ापा आया और मैंने पीछे मुड़कर देखा तो मैंने तो कोई सत्कर्म ही नहीं किए, अब मैं क्या दूंगा परमात्मा को जाकर, क्योंकि उसे ना तो हाथी चाहिए, ना घोड़े, ना आपकी धन, ना दौलत। अब क्या करूं, मैं अपने आप को देख रहा हूं, अपने आप से मिल रहा हूं कि मैंने ये क्या किया अपने जीवन में, कोई सदकर्म नहीं किए। अब देखते हैं कि किस तरह के प्रश्न आते हैं। पहला है पहला प्रश्न, जहां इसकी कोई आशंका न थी। पंक्ति में कवि ने आशंका शब्द के स्थान पर आशा शब्द का प्रयोग नहीं किया है, ऐसा क्यों? का हाँ का है कवि का जिससे सामना हुआ, कवि उससे मिलने में डर रहा था, इसलिए आशंका, ऐसा कुछ। खा कवि का जिससे सामना हुआ, कवि उससे मिलने के लिए उद्यत था, उत्सुक था। या फिर गा कवि का जिससे सामने हुआ सामना हुआ, उससे कवि पर बहुत उपकार थे। या फिर घा कवि का जिससे सामना हुआ उसके प्रति कवि ईमानदार नहीं था। यस, कवि का जिससे सामना हुआ कवि उससे मिलने में डर रहा था, इसलिए उसने आशंका शब्द का प्रयोग किया है, ना कि आशा। यदि आशा होती तो यहां डर नहीं होता कि हमें आशा है कि हमारा परिणाम अच्छा आएगा, हमें डर नहीं है, हमें आशा है, ठीक है। आशंका है, आशंका कहां होती है? जहां डर होता है, ठीक। चलते हैं आगे। कवि का अचानक से किससे सामना हुआ है? का प्रेयसी से, प्रेयसी मीन्स प्रेमिका, खा प्रेरणा से, या गा परिपूर्णता से, या फिर घा पृथक पृथकत्व से। पृथकत्व से मीन्स अपने अकेला या एकदम अलगपन से, ठीक है। तो यहां पर है पृथक पृथकत्व से, पृथक मीन्स अलग होता है, पृथकत्व से मतलब खुद को अलग जब जाना, मैंने क्या जाना कि ये धन दौलत मोह माया ये सब कुछ मेरी है और इसी से मेरा वजूद है, इसी से मेरा अस्तित्व है, मैंने क्या क्या नहीं किया लोगों के साथ। लेकिन जब मैं अकेला हुआ, जब मेरा मतलब कह सकते हैं हम कि जब मेरी सारी अवस्थाएं निकल गई, बुढ़ापे अवस्था में मैंने कदम रखा, तो वहां तो मैं अकेला हूं, अकेला, ठीक है।
अंतर की अकिंचनताएं कवि के किस गुण को प्रदर्शित करती हैं? का अनुकूलन, ख अदक्षताएं, ग आंतरिक प्रज्ञता या फिर घ अकरुणामयता। अंतर की अकिंचनताएं करती हैं अदक्षताएं। दक्ष मीन्स कुशल, स्किल्ड, लेकिन अदक्ष मीन्स उसका विपरीत। अगला प्रश्न है, अम्लान मित्रता से कवि का सटीक तात्पर्य क्या है? सटीक मतलब जो एकदम सही हो। अम्लान मित्रता का अपरिपूर्ण दोस्ती, ख अप्रत्याशित मित्रता, ग अभावपूर्ण स्नेह या फिर घ अविश्वसनीय मैत्री। अम्लान मित्रता से कवि का है अभावपूर्ण स्नेह, मतलब स्नेह तो जताया लेकिन उसमें कमी थी। अगला है, कवि को लज्जा का अनुभव क्यों हुआ? का एकांत से नजरें चुराने के कारण कवि अपने आप को दोषी मान रहा था। खा कवि ने सोचा कि लोगों को पता चलेगा तो वो क्या कहेंगे। गा कवि को अपनी क्षुद्रता का अनुभव हो गया था। घा कवि का आत्मसम्मान नष्ट हो गया था। तो कवि को लज्जा का अनुभव क्यों हुआ? क्योंकि कवि को अपनी क्षुद्रता मतलब अपनी निम्नता या अपनी कमियों का ज्ञान हो गया था, अनुभव हो गया था, ठीक है, इसलिए लज्जा आई। अगला प्रश्न है, सिर चढ़ी धूल कैसे धुल गई? हाँ, का है वर्षा की पहली बौछार से, खा है अहंकार के मिटने से, गा है एकांत में सत्य की अनुभूति से, या फिर घा अपनी गलतियों पर लज्जित होने से। तो जो सिर चढ़ी धूल थी वो एकांत में सत्य की अनुभूति से मिट गई। अर्थात सबसे बड़ा ज्ञानी पता है किसको माना गया है बेटा? ज्ञानी है तो स्वयं को जान, वही है साहिब से पहचान। क्योंकि थल थल में बसता है शिव ही, भेद न कर क्या हिंदू मुसलमान। ज्ञानी है तो स्वयं को जान, वही है साहिब से पहचान। इसने कैसा किया, ये कैसा कर रहा है, ये बुरा है, ये अच्छा है, दुनिया भर की बातों को जानने का इच्छुक रहता है व्यक्ति, लेकिन खुद को ही नहीं जान पाता। जिस दिन जो व्यक्ति अपने आप को जान लेता है, अपनी कमियों को जान लेता है, समझिए वही परिपूर्ण व्यक्ति है, अर्थात ज्ञानी व्यक्ति। तो सिर चढ़ी धूल कैसे धुल गई? जब एकांत में सत्य की अनुभूति की ना, तब समझ में आया कि जो मेरी आंखों पर पर्दा चढ़ा था वो तो एकदम झूठ था। ठीक, अगला प्रश्न है, कवि अचकचा गया क्योंकि का एकांत में स्वयं से सामना होने के कारण, खा उसने अवश्य कोई अपराध किया था, गा कवि लज्जित हो गया था, या फिर घा पुराने मित्र से भेंट होने के कारण। तो कवि अचकचा गया क्योंकि एकांत में स्वयं से सामना होने के कारण। जब उसने अपने आप को देखा, थोड़ा सा पीछे पलटा और उसने देखा कि मैंने किया ही क्या है, तो वो पूरी तरह से अचकचा गया। ठीक है, अगला है, प्रवंचना से कवि का क्या तात्पर्य है? खा, का धोखा, खा निंदा, ग अकृतज्ञता या फिर घ ईर्ष्या। प्रवंचना से कवि का तात्पर्य है धोखा। अरे प्रवंचना या अरे विडंबना, ठीक है, मतलब धोखा कि मैं अब तक खुद को ही धोखा दे रहा था कि ये मैं हूं, ये धन दौलत घर गाड़ी बंगला ये सब मेरे हैं, लेकिन ये तो कुछ भी मेरा नहीं, क्योंकि ये भी मेरा नहीं है, मैं तो कुछ और ही हूं। यदि मैं जो आवाज आ रही है या फिर ये मैं होता तो एक जो आईना है, ठीक है, एक आईना मान लीजिए, ये आईना है, सुंदर सा एक आईना है, और यदि ये मैं होता और इसमें मेरी छवि दिखाई दे रही है, ठीक है, यदि ये मैं होता तो आवाज तो यहां से भी आती ना, लेकिन आवाज तो यहां से आ ही नहीं रही, जबकि मैं तो दिखाई दे रहा हूं। It means ये तो मैं हूं ही नहीं, ठीक। यस, हो गए आठ प्रश्न। अब हम चलते हैं प्रश्न तीसरे की ओर। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। पहला है, अब हम चलते हैं अभिव्यक्ति और माध्यम की ओर। जनसंचार के आधुनिक माध्यमों में सबसे पुराना माध्यम कौन सा है? का रेडियो, खा टीवी, गा प्रिंट या घा नारद मुनि नारायण नारायण। तो यस, यही है क्या प्रिंट। अगला प्रश्न है, दृश्य श्रव्य प्रिंट जनसंचार माध्यम का उदाहरण हो सकते हैं, जो दृश्य भी हो, श्रव्य भी हो और प्रिंट भी हो। का टीवी, रेडियो, कागज, दृश्य श्रव्य कागज, ओके, टीवी, रेडियो, समाचार पत्र, समाचार पत्र, रेडियो, टीवी, सिनेमा, आकाशवाणी, इंटरनेट। तो इसका सही जवाब है टीवी, दृश्य हो गया, रेडियो श्रव्य हो गया, प्रिंट समाचार हो गया, ठीक है। अगला प्रश्न, इंटरनेट पत्रकारिता आजकल बहुत लोकप्रिय है, क्यों? क्योंकि का इससे दृश्य श्रव्य एवं प्रिंट तीनों माध्यम एक साथ लाभ लेते हैं, या फिर खा इससे खबरें बहुत तीव्र गति से पहुंचाई जाती हैं, या फिर गा इससे ही समाचार जल्दी प्राप्त होते हैं, या फिर घा इससे खबरों की पुष्टि जल्दी हो जाती है। तो इंटरनेट पत्रकारिता आजकल बहुत लोकप्रिय है क्योंकि इससे खबरें बहुत तीव्र गति से पूरे न केवल देश में अपितु पूरी दुनिया में पहुंचाई जाती हैं। फ्रीलांसर होता है का पूर्णकालिक पत्रकार, खा अंशकालिक पत्रकार, या ग स्वतंत्र पत्रकार, या फिर घ अर्धकालिक पत्रकार। तो सही जवाब है स्वतंत्र पत्रकार, जो अपने लेख को ले जाता है किसी भी समाचार पत्र के पास, जो उसको अच्छे से अपने के अनुसार भुगतान दे देता है, या जिस भी समाचार पत्र को उसकी खबर में दम लगती है वो उसको छाप देते हैं और उसको भुगतान कर देते हैं, ठीक है।
समाचार लेखन के छह ककार हैं, छह ककार, और उन ककारों का कुछ सीरियल भी होता है, ठीक है, क्रम होता है। पहला है क्या, कौन, कहां, कभी, किसके, कैसे। दूसरा है क्या, कौन, कहां, कब, क्यों, किससे। तीसरा है क्या, कौन, कहां, कब, क्यों, कैसे, या फिर घा, क्या, कौन, कहां, कब, कैसे, किससे। तो सही जवाब है आपका यही, याद रखिएगा बेटा, सीरियल यही है। सबसे पहले क्या, कौन, कहां, कब, क्यों, कैसे, ये छह ककार हैं जो कि इसी क्रम में जाएंगे, इनका क्रम गड़बड़ नहीं होना चाहिए। सबसे पहले कुछ भी होता है हम कहते हैं क्या हुआ भाई, फिर कहेंगे अरे कौन है, कहां, कब, क्यों, कैसे, ठीक, ये है। हो गए पांच नंबर। अब हम चलते हैं चौथे प्रश्न पर। निम्नलिखित काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सही उत्तर वाले विकल्प चुनिए। पाठ्यपुस्तक। तोड़ो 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 ये पत्थर ये चट्टाने, ये झूठे बंधन टूटे, तो धरती को हम जाने। सुनते हैं मिट्टी में रस है जिससे उगती दूब है, अपने मनल के मैदानों पर व्यापी कैसी ऊब है। पहला है कवि किसे तोड़ देने की बात करता है? का पत्थर को, खा चट्टान को, गा झूठे बंधनों को, या फिर घा जीवन के अवरोधों को। कविता में कवि ने किसके टूटने की बात कही है? पत्थर के। दूसरा है झूठे बंधन किसे कहा गया है? का परंपरा को, खा रीति रिवाज को, गा धर्म जाति को, या फिर घा खोखले रिश्तों को। झूठे बंधन कहा गया है धर्म और जाति को। ये मनुष्य द्वारा निर्मित है, ये झूठे बंधन है, ठीक है। अगला प्रश्न है धरती किसका प्रतीक है? का जमीन का, खा मन का, ग शरीर का, घ रचनाशीलता का। तो धरती प्रतीक है मन का, ठीक है। जिस तरह से धरती में धैर्य है उसी तरह हमें अपने मन में धैर्य का भाव सबसे पहले और सबसे अधिक विराजित रखना चाहिए। जिससे उगती दूब है, पंक्ति में दूब क्या है? का सृजन, खा पुस्तक, गा घास, या फिर घा रस। तो दूब है सृजन। जैसे दूब जानते हो ना आप, जैसे गणपति जी को दूब चढ़ाई जाती है, जो छोटी छोटी घास, तो छोटी छोटी घास किसका है संकेत करती है? सृजन का, निर्माण का, ठीक है। मन में ऊब होने से क्या होगा? का रचना नहीं होगी, खा आधी रचना होगी, गा अच्छी रचना होगी, या फिर घा अधूरी रचना होगी। मन में ऊब होने से अधूरी रचना होगी। जब बोर होंगे हम, जब बिल्कुल मन नहीं करेगा और कोई कहे काम करो, तो हम वो काम तो करेंगे लेकिन वो पूर्ण रूप से हम उसमें लिप्त नहीं हो पाएंगे, हम लीन नहीं हो पाएंगे, तो जो भी वो कार्य होगा वो अधूरा सा होगा, ठीक।
चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रस्तुत काव्यांश के कवि हैं या कवि कौन है? क जयशंकर प्रसाद जी, खा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, या फिर ग रघुवीर सहाय जी, या घा केदारनाथ सिंह। तो इस कविता के रचनाकार हैं या कवि हैं रघुवीर सहाय। चलते हैं पांचवें प्रश्न पर। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के सही उत्तर वाले विकल्प चुनिए। भारत की संस्कृति विरासत यूरोप की तरह म्यूजियम्स और संग्रहालय में जमा नहीं थी। वह उन रिश्तों से जीवित थी जो आदमी को उसकी धरती, उसके जंगलों, नदियों, एक शब्द में कहें उसके समूचे परिवेश के साथ जोड़ते थे। अतीत का समूचा मिथक संसार पोथियों में नहीं, इन रिश्तों की अदृश्य लिपि में मौजूद रहता है। ठीक है, यूरोप में पर्यावरण का प्रश्न मनुष्य और भूगोल के बीच संतुलन बनाए रखने का है। भारत में यही प्रश्न मनुष्य और उसकी संस्कृति के बीच पारंपरिक संबंध बनाए रखने का हो जाता। चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। भारत की सांस्कृतिक विरासत किसमें निहित है? जो सांस्कृतिक विरासत है वो निहित किसमें है? किसमें है? का संग्रहालय में है क्या? खा परिवेश में है, गा जंगलों में है या रिश्तों में है? यस, वेरी नाइस। गद्य के अनुसार रिश्तों में है। अगला प्रश्न है, गद्यांश में किसके मिथक संसार की बात हो रही है? का यूरोप के, खा भारत की, गा अतीत के रिश्तों की या घा मनुष्य की। तो गद्यांश में हो रही है भारत के मिथक संसार की बात। रिश्तों की अदृश्य लिपि से आप क्या समझते हैं? अदृश्य लिपि मीन्स जो दिखाई नहीं देता है, अदृश्य मीन्स जो दिखाई नहीं देता है। का मनुष्य के आपसी संबंध, खा भारत की सांस्कृतिक पहचान, गा प्रकृति से रिश्ते या फिर घा मनुष्य और प्रकृति का संबंध। तो यहां पर रिश्तों की अदृश्य लिपि से मनुष्य और प्रकृति का संबंध बताया है। अगला प्रश्न है, मनुष्य और भूगोल के बीच संतुलन से क्या अभिप्राय है? मनुष्य और भूगोल के बीच संतुलन, क्या अर्थ है इसका? का मनुष्य और धरती का संबंध, खा अपने परिवेश से संबंध, गा पर्यावरण और मनुष्य का संबंध या घा पर्यावरण को बचाना। पर्यावरण और मनुष्य का संबंध, क्योंकि भूगोल पर्यावरण के बारे में बताता है और मनुष्य तो मनुष्य है ही। अगला है, भारत में पर्यावरण का प्रश्न किससे संबंधित है? का मनुष्य से, खा परिवेश से, गा प्रकृति से या फिर घा संस्कृति से। बोलिए जल्दी। भारत में पर्यावरण का प्रश्न संस्कृति से संबंधित है।
अगला है, यह गद्यांश किस पाठ से लिया गया है और इसके लेखक कौन है? सही जोड़ा चुनना है आपको। का प्रेम घन की छाया स्मृति रामचंद्र शुक्ल जी का, या फिर खा कुटज हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का, या फिर गा जहां कोई वापसी नहीं निर्मल वर्मा जी का, या फिर घा दूसरा देवदास ममता कालिया जी का। तो आपको बिल्कुल सही, जहां कोई वापसी नहीं निर्मल वर्मा का। निम्नलिखित प्रश्नों के सही उत्तर वाले विकल्प चुनिए। पहला है, चूल्हा ठंडा किया होता तो दुश्मनों का कलेजा कैसे ठंडा होता? पंक्ति में चूल्हा ठंडा करने का क्या अर्थ है? का चूल्हा बुझा देना, खा चूल्हे की आग बुझा देना, गा पानी से आग बुझा देना, या फिर घा चूल्हे में पानी डाल देना। तो चूल्हा ठंडा होने का मतलब है चूल्हे की आग बुझा देना, ठीक है। लेखक ने मां की तुलना बत्तख से क्यों की है? का अपनी नजरों के सामने रखने से, खा उसके खाने पीने का ख्याल रखने के कारण, या फिर गा उसकी देखभाल करने से, या फिर घा बच्चों के प्रति सतर्क रहने से। तो जो लेखक हैं उन्होंने मां की तुलना बतख से इसलिए की है क्योंकि बच्चों के प्रति सतर्क रहती है बतख बहुत अधिक, ठीक। कोइया किसे कहते हैं? का कमल को, खा मखाना को, गा जलकुंभी जो घास होती है, या फिर घा कुमुद को। तो कोइया कहते हैं कुमुद को। अगला है, औद्योगिकरण के विकास का प्रभाव हमारी नदियों पर किस प्रकार पड़ रहा है? औद्योगिकरण समझते हो ना, इंडस्ट्रियलाइजेशन, तो किस तरह से नदियों पर प्रभाव पड़ रहा है? का नदियां विकसित हो रही हैं, खा नदियां दूषित हो रही हैं, गा नदियां सूख रही हैं, या फिर घा नदियों में बाढ़ आ रही है। बताइए सही जवाब क्या होगा? वेरी गुड, नदियां दूषित हो रही हैं। जब जो इंडस्ट्रीज हैं या उद्योग हैं उनसे गंदा जो वेस्ट मटेरियल होगा वो वहां पर मिला मिल जाता है अपने आप ही, और इस तरह से दूषित हो रही हैं, और वही पानी जैसे तैसे आता है पीने के काम में, और फिर मनुष्य में तरह तरह की बीमारियां या रोग उत्पन्न होते हैं। अगला प्रश्न है, मालवा पर अनावृष्टि और अतिवृष्टि दोनों का ही ज्यादा प्रतिकूल प्रभाव क्यों नहीं पड़ता? सबसे पहले प्रश्न को समझिए। प्रश्न में पूछा है कि जो मालवा क्षेत्र है उस पर अनावृष्टि मतलब सूखा और अतिवृष्टि मतलब बाढ़, दोनों का ही ज्यादा प्रतिकूल मतलब ज्यादा बुरा प्रभाव क्यों नहीं पड़ता? मतलब क्या हुआ प्र, इसका प्रश्न का कि मालवा पर ना तो सूखे का अधिक प्रभाव पड़ता है ना बाढ़ का, क्यों? का मालवा पर प्रकृति की विशेष कृपा होने के कारण, खा मालवा वासियों द्वारा ताल तलैया और नालों के निर्माण एवं रखरखाव पर ध्यान देने के कारण, या फिर गा मालवा पर कम लोगों के निवास करने के कारण, या फिर घा उपरोक्त सभी।
सही जवाब होगा दूसरा, मालवा वासियों द्वारा ताल तलैया और नालों के निर्माण और रखरखाव पर ध्यान देने के कारण, क्योंकि जिस तरह से हम प्रकृति का या अपने आसपास में प्राकृतिक स्रोतों का ध्यान रखेंगे उसी तरह से प्रकृति भी हमारा साथ देगी। सिंपल है भाई। सातवां प्रश्न है, निम्नलिखित दिए गए तीन शीर्षकों में से किसी एक शीर्षक पर लगभग बीस, एक सौ बीस शब्दों में रचनात्मक लेख लिखिए, है पांच नंबर का। अब दिए जाएंगे तीन, उसमें से सिर्फ एक पर लिखना है, तीनों पर मत लिखाना, छोटा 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 ऐसा कर देते हैं कि देखा है ना निम्नलिखित दिए गए तीन शीर्षक, बस इतना ही पढ़ा, तीन पर लिखना है, जल्दी जल्दी लिख दूं मैं, मेरे मोहल्ले का चौराहा लिख दिया, खा मेरा प्रिय टाइम पास लिख दिया, नारी शिक्षा का महत्व लिख दिया, हाँ मैंने तीनों कर दिए। अरे भाई तीनों नहीं करना है, परीक्षा की बात बता रही हूँ, हम तीनों को सॉल्व करेंगे, लेकिन परीक्षा में तीनों में से बेटा सिर्फ एक को करना है और लगभग 120 शब्द मीन्स आपकी जो आंसर शीट रहेगी उसका एक पूरा पेज, वो भी बहुत अच्छे से सारगर्भित होना चाहिए और दूसरे पेज पर भी जा सकते हो थोड़ा। का है पहला मेरे मोहल्ले का चौराहा, खा है मेरा प्रिय टाइम पास और गा है नारी शिक्षा का महत्व। तो हम देखते हैं सबसे पहले मेरे मोहल्ले का चौराहा, देखते हैं उस चौराहे से क्या क्या दिखाई देता है हमें, क्यों हमारा जो चौराहा है वो हमें पसंद है, क्या वहां पर कभी सुनसान सा एरिया या सुनसान सा समय नहीं रहता इसलिए हमें पसंद है, क्या वहां आवागमन लगा रहता है, बच्चों की बस या स्कूल बस जाती रहती, चहल पहल रहती है, ऐसा कुछ है। वहां पर कुछ जो सब्जी या फलों या इनके भी वो जो खड़े रहते हैं, चाट भंडार वाले भी खड़े रहते हैं, तो जहाँ चाहो जैसे चाहो जब चाहो वहाँ खा भी सकते हो, क्या इसलिए हमारे चौराहा हमें पसंद है। चलो देखते हैं। मोहल्ले की सारी गतिविधियों का केंद्र मेरे घर के पास का चौराहा है। नगर की चार प्रमुख सड़कें यहां से गुजरती हैं, इसलिए इस पर हर समय चहल पहल बनी रहती है। पूर्व से पश्चिम की ओर जाने वाली सड़क रेलवे स्टेशन की ओर से आती है और मुख्य बाजार की तरफ जाती है, जिसके आगे औद्योगिक क्षेत्र है। रेलवे स्टेशन से आने वाले यात्री और मालगाड़ियों से उतरा सामान ट्रकों में भर इसी से गुजरकर अपने अपने गंतव्य पर पहुंचता है। उत्तर से दक्षिण की तरफ जाने वाली सड़क मॉडल टाउन और बस स्टैंड से गुजरती है। वो बताया जा रहा है कि चौराहा जो है, जैसे एक सड़क यहाँ से आई, ठीक है, दूसरी सड़क यहाँ से आई, तीसरी जा कहाँ रही है, तो ये हो जाता है चौराहा, ठीक है। तो अब रेलवे स्टेशन से आने वाले यात्री और मालगाड़ियों से उतरा सामान ट्रक में भरी इसी सड़क से गुजर कर अपने अपने गंतव्य पर पहुंचता है। उत्तर से दक्षिण की तरफ जाने वाली सड़क मॉडल टाउन और बस स्टैंड से गुजरती है। इस पर दो सिनेमा हॉल और अन्य व्यापारिक प्रतिष्ठान बने हैं, जहां लोगों का आना जाना लगा रहता है। मतलब किसी भी तरह से सन्नाटा नहीं रहता और जहां लोगों की चहल पहल होगी वो एरिया तो, वो क्षेत्र तो अच्छा लगेगा।
चौराहे पर देखो दे दिया है ना, चौराहे पर फलों की रेहड़ियां, कुछ सब्जी बेचने वाले, खोमचे वाले तो सारा दिन जमे ही रहते हैं। क्यों भाई? वहां आवागमन ज्यादा रहता है तो बिक्री भी अच्छी होती है, मुनाफा भी अच्छा होता है। क्योंकि चौराहे के आसपास घनी बस्ती है, इसलिए लोगों की भीड़ कुछ ना कुछ खरीदने के लिए वहां आती ही रहती है। सुबह सवेरे स्कूल जाने वाले बच्चों से भरी रिक्शा और बसें जब गुजरती हैं तो भीड़ कुछ अधिक बढ़ जाती है। कुछ रिक्शाओं में तो नन्हे नन्हे बच्चे गला फाड़ फाड़ कर चीखते चिल्लाते हैं, मम्मी नहीं जाना स्कूल। अब वो छोटे छोटे बच्चे ना ऐसे चिल्लाते हैं, ठीक है, सबका ध्यान अपनी ओर खींचते हैं। चौराहे पर लगभग हर समय कुछ आवारा मजनू छाप भी मंडराते रहते हैं, <laughs> जो यहाँ वहां ताक करते रहते हैं, ताक झांक करते रहते हैं, पता नहीं इससे क्या मिलता है। मैंने कई बार पुलिस के द्वारा उनकी वहां के जाने वालों की पिटाई भी देखी है, पर इसका उन पर कोई असर नहीं होता। वे तो चिकने घड़े हैं। चिकना घड़ा होना मतलब जिन पर किसी भी बात का कोई प्रभाव ना पड़े। कुछ तो दिन भर नीम के पेड़ के नीचे घास पर बैठकर ताश खेलते रहते हैं। मेरे मोहल्ले का चौराहा नगर में इतना प्रसिद्ध है कि मोहल्ले और आसपास की कॉलोनियों की पहचान इसी से है, ठीक है। अब हम चलते हैं मेरा प्रिय टाइम पास। अब टाइम पास के अलग अलग होते हैं। कोई सोचता है भाई मैं किताब पढ़कर अपना टाइम पास कर लूं, कोई सोचता है मैं गाने गुनगुना कर अपना टाइम पास कर लूं, कोई कहता है मैं म्यूजिक सुनकर, कोई कहता है थोड़ा टहल आते हैं घूम फिर कर, कोई कहता है अच्छा मार्केट जाऊं क्या, देख कर ही आ जाऊंगा। बहुत सारे अपने अपने टाइम पास के तरह अलग अलग तरीके देखते हैं इसमें कौन सा टाइम पास बताया है। आज के आपाधापी से भरे युग में किसके पास फालतू समय है? भाग दौड़ भरी जिंदगी में थकना मना है, क्योंकि सबके पास ऐसा लगता है समय की कमी है, तो समय को फालतू कैसे किया जाए, मतलब कोई भी नहीं है। फिर भी हम लोग मशीनी मानव तो है नहीं, कभी-कभी अपने लिए निर्धारित काम धंधों के अतिरिक्त हम कुछ और भी करना चाहते हैं। इससे मन सुकून प्राप्त करता है और लगातार काम करने से उत्पन्न बोरियत भी दूर हो जाती है। हर व्यक्ति की पसंद अलग-अलग होती है, इसलिए उसका टाइम पास का तरीका भी अलग ही होता है। सबकी अपनी अपनी इंटरेस्ट है, सबकी अपनी अपनी रुचि है, ठीक है। किसी का टाइम पास तो सोना भी होता है कि आज भैया संडे है, नहीं जाना ऑफिस, हम तो चादर तान कर खूब सोने वाले हैं। सो गए, बज गए बारह, अरे मम्मी पहले क्यों नहीं जगाया, अरे तू उठे ही कब, टाइम पास हो गया, बारह बज गए, अब जाता है थोड़ा घूमने, ठीक है। तो किसी का टीवी देखना, किसी का सिनेमा देखना, तो किसी का उपन्यास पढ़ना, किसी का इधर उधर घूमना, तो किसी का खेती बाड़ी करना। मेरा प्रिय टाइम पास विंडो शॉपिंग है, मतलब जाऊंगा, देखूंगा क्या है क्या नहीं है, इस तरह से। जब कभी काम करते करते मैं ऊब जाता हूं और मन कोई काम करना नहीं चाहता, तब मैं तैयार होकर घर से बाहर बाजार की ओर निकल जाता हूं विंडो शॉपिंग के लिए। जिस नगर में रहता हूं वह काफी बड़ा है, बड़े-बड़े बाजार, शॉपिंग मॉल्स और डिपार्टमेंटल स्टोर्स की संख्या काफी है। दुकानों की शो विंडो सुंदर सुंदर ढंग से सजे संवरे सामान से ग्राहकों को लुभाते रहते हैं। कह सकते हैं इसको बाजार दर्शन। बाजार दर्शन जो ग्राहकों को अपनी ओर आकर्षित कर ही लेता है। नए नए उत्पाद, उत्पाद मतलब प्रोडक्ट्स, ठीक है, प्रोडक्ट्स को हिंदी में उत्पाद कहते हैं। क्या कहते हैं? उत्पाद। किसको? प्रोडक्ट्स को। सुंदर कपड़े, इलेक्ट्रॉनिक्स का नया नया सामान, तरह तरह के खिलौने, सजावटी सामान आदि इनमें भरे रहते हैं। मैं इन सजी संवरी दुकानों को, शो विंडोज को ध्यान से देखता हूँ, मन ही मन खुश होता हूँ, उनकी सुंदरता और उपयोगिता की सराहना करता हूँ। मन करता है कि क्या मैंने खरीद लूं, लेकिन सोचता हूँ नहीं, जब मेरे पास कुछ एक्स्ट्रा पैसे होंगे तब खरीदूंगा। जिस वस्तु को मैं खरीदने की इच्छा करता हूँ उसके दाम का टैग देखता हूँ और मन में सोच लेता हूँ कि इसे जब खरीदूंगा जब मेरे पास ज्यादा पैसे होंगे, अतिरिक्त पैसे होंगे। ऐसा करने से मेरी जानकारी बढ़ती है कि क्या है, क्या चल रहा है, क्या ट्रेंड आया है, क्या कितने कीमत की है, तो कभी मुझे मुंह की नहीं खानी पड़ती। नए नए उत्पादों से संबंधित ज्ञान बढ़ता है और मैं आ, मन नए सामान को लेने की तैयारी करता है और इसलिए मस्तिष्क और अधिक परिश्रम करने के लिए तैयार होता है। अब जैसे मुझे ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, तो अब जो मैं डेली काम करता हूँ उससे नहीं कि अरे यार मैं ये नहीं ले पा रहा, ये नहीं खरीद पा रहा, हम दुखी होंगे। लेकिन एक बार टाइम पास का तरीका ये भी आजमाओ कि कभी बाजार तो जाओ, जिस बारे में हम कल्पना कर रहे थे, जिस सामान की लेने की हम इच्छुक थे, क्या वो हमारी बजट के अंदर है? यदि नहीं है तो हम और मेहनत करेंगे और वो सामान हम लेकर ही रहेंगे। तो एक हम में एक विकास की विचार उत्पन्न होता है, ठीक है। नए नए उत्पादों से संबंधित ज्ञान बढ़ता है और मन नए सामान को लेने की तैयारी करता है, इसलिए मस्तिष्क और अधिक परिश्रम करने के लिए तैयार रहता है। टाइम पास की मेरी यह विधि उपयोगी है और सार्थक है, जो परिश्रम करने की प्रेरणा देती है, ज्ञान बढ़ाती है और किसी का कोई नुकसान भी नहीं करती है। अब हम चलते हैं अगला जो टॉपिक है, नारी शिक्षा का महत्व। ठीक है, नारी शिक्षा की यदि मैं बात करूं तो यहां हम ये कह सकते हैं कि जहां नारी पढ़ी लिखी होगी ना, वो जैसे कोई एक पुरुष पढ़ता है तो वो सिर्फ एक व्यक्ति पढ़ रहा है, लेकिन नारी शिक्षित होती है तो पूरा परिवार शिक्षित होता है। ठीक है, चलो अब देखते हैं, समाज में प्रत्येक मनुष्य का शिक्षित होना बहुत आवश्यक है। समाज में जितने ज्यादा लोग शिक्षित होंगे समाज उतना ही सभ्य और सुसंस्कृत होता है, क्योंकि शिक्षा ही वो माध्यम है जिस पर चलकर, शिक्षा ही वो मार्ग है जिस पर चलकर व्यक्ति उन्नति की ओर आगे बढ़ता है। पुरुषों की अपेक्षा समाज में नारी की शिक्षा की अधिक महत्ता है। यदि स्त्री शिक्षित होगी तो समाज अपने आप ही शिक्षित हो जाएगा, क्योंकि एक स्त्री दो परिवारों की देखरेख करती है। वैसे भी नारी ही समाज का निर्माण करने वाली है, नारी ही समाज का मूल आधार होती है। इसलिए नारी शिक्षित होगी तो सारा समाज शिक्षित हो तो बन ही जाएगा। वर्तमान युग में इस पुरुष प्रधान समाज में पुरुषों को अपने संकीर्ण विचारों को छोड़ देना चाहिए।
उन्हें अपनी संकीर्णता को त्याग कर व्यापक दृष्टिकोण अपनाना चाहिए। पुरुषों को नारी को किसी भी रूप में कम नहीं समझना चाहिए, क्योंकि नारी का स्थान सबसे बड़ा होता है। समाज में लड़कियों को विशेष लाभ मिलना चाहिए। यदि लड़कियों को विशेष दर्जा दिया जाएगा तो वे समाज में आगे बढ़ सकेंगी, अपने रुचि, अपने इंटरेस्ट से बहुत अच्छे कार्य कर पाएंगी, उन कार्यों से हमारा देश उन्नति भी कर पाएगा। इतना ही नहीं, समाज के हर क्षेत्र में उनका विकास होगा। जैसे आज हम देखते हैं कि ना केवल नारी शिक्षा में है, चाहे सेना की बात कर लें या अभिनय की बात कर लें, राजनीति की बात कर लें या अंतरिक्ष की बात कर लें, नारी हर जगह अपना परचम गाड़ चुकी है, अपना झंडा फहरा चुकी है। ठीक है, तो लड़कियों के लिए विशेष शिक्षा दी जानी चाहिए। यदि लड़कियां शिक्षित होंगी तभी समाज का कल्याण होगा। लड़कियों को सुशिक्षित होने से ही समाज सभ्य, सुसंस्कृत और संस्कारवान बन पाएगा। इसलिए समाज में नारी शिक्षा का बहुत महत्व है। किसी भी स्थिति में अब ये नहीं है कि भाई अब नहीं नहीं लड़की को नहीं पढ़ना है। हम देखते हैं कि आसपास का माहौल परिवर्तन बहुत मतलब हो चुका है, लेकिन फिर भी अभी कुछ ना कुछ ऐसे इलाके हैं जहां पर आज भी नारी या लड़कियों को सिर्फ यदि गांव में स्कूल है तो वहां तक पढ़ने की तो आज़ादी है, लेकिन यदि गांव से बाहर पढ़ने जाने की हुई, मतलब वहां पर शिक्षा का अभाव होने के कारण कुछ एरिया अभी भी हैं जहां पर लड़कियों को पढ़ाई से वंचित या पढ़ाई से दूर रखा जाता है। तो हमें ये चाहिए कि वैसे भी सरकार ने बहुत सारे नियम और कानून बना दिए हैं, बहुत सारे अभियान चला रही है जिससे सबको शिक्षा प्राप्त हो सके। ठीक है, अब हम चलते हैं आठवें प्रश्न की ओर कि नहीं दो प्रश्नों के उत्तर लगभग साठ शब्दों में लिखिए। ये है तीन तीन नंबर के प्रश्न। अभिव्यक्ति और माध्यम का है, रेडियो के संदर्भ में श्रव्य माध्यमों की दो सीमाएं बताएं, किसी एक सीमा से पार पाने का उपाय भी बताएं। श्रव्य माध्यमों की दो सीमाएं बताइए कि श्रव्य माध्यम में क्या लिमिटेशंस हैं रेडियो के संदर्भ में। रेडियो है तो उसकी क्या लिमिटेशंस है? ओके, क्या कोई व्यक्ति अपने अकॉर्डिंग सुन नहीं सकता है? उसको जब मतलब टाइम निर्धारित है, उसका समय निर्धारित है, अपने अनुसार व्यक्ति नहीं सुन सकता है। दूसरा और बताइए, चलिए पढ़ते हैं। रेडियो संचार का एक तरफा माध्यम है, इसलिए संदेशों के संबंध में कोई प्रतिक्रिया प्राप्त नहीं की जा सकती। क्योंकि श्रोता का ध्यान केवल ध्वनि पर होता है, इसलिए रेडियो के माध्यम से संचारित संदेश केवल उन लोगों तक पहुंच सकते हैं जो ध्यानपूर्वक और बुद्धिमानी से सुने। यदि जरा सी भी लापरवाही हुई सुनने में तो कुछ समझ में नहीं आएगा। रेडियो से संदेश प्राप्त करने के लिए बहुत चौकस रहना पड़ता है, अन्यथा संदेश का कुछ एक हिस्सा ही याद रहता है। रेडियो में टेलीविजन प्रदान की गई चित्रात्मक गुणवत्ता का अभाव है, क्योंकि इसमें चित्र नहीं दिखाई देते हैं, सिर्फ श्रव्य माध्यम है।
प्रतिक्रिया तंत्र की कमी को निम्नलिखित तरीके से दूर किया जा सकता है कि किस तरह से ये दूर हो सकता है। नेटवर्किंग में रेडियो के उपयोग को मजबूत करने के लिए संस्थागत और सामुदायिक स्तर पर श्रोता मंच स्थापित किए जा सकते हैं, जो लोगों की विभिन्न कार्यक्रमों पर प्रतिक्रियाएं लेकर श्रोताओं पर अनुसंधान के लिए डाटा प्रदान कर सकते हैं कि कैसा किया जाए, किस तरह से सुना जाए, ताकि अच्छे से उनको सुनकर समझा जा सके और प्रोग्रामिंग को और अधिक सार्थक बना सकते हैं। प्रतिक्रियाओं का विश्लेषण करने और क्षेत्र आधारित विकास कार्यक्रमों के उत्पादन में सहायता करने के लिए विशेषज्ञों को रेडियो स्टेशनों से संलग्न किया जा सकता है। जो एक्सपर्ट्स हैं उनको रेडियो जो स्टेशंस हैं उनमें उनको शामिल किया जा सकता है, जिसमें और अधिक वे जानकारी दे सकें और जो श्रोता वर्ग है उसकी आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए उसमें शामिल किए जाएं। ठीक है, अगला प्रश्न है, कविता के महत्वपूर्ण घटक कौन-कौन से हैं? क्या है घटक जो कविता को कविता बनाते हैं? शब्द है, कल्पना है, हाँ, और क्या है? देखो, कविता भाषा में होती है, इसलिए भाषा का सम्यक ज्ञान जरूरी है, क्योंकि कविता में भाव प्रधान होते हैं। सिर्फ शब्दों को कैसे भी मिला जुलाकर रचना करना ही कविता नहीं कहलाती है। जब तक कविता में भाव प्रधान नहीं होंगे वो कविता या एक अच्छी कविता नहीं कहला सकती। तो कविता भाषा में होती है, इसलिए भाषा का सम्यक ज्ञान जरूरी है। भाषा शब्दों से बनती है। शब्दों का एक विन्यास होता है जिसे वाक्य कहा जाता है। मतलब शब्दों का सार्थक समूह होना चाहिए, शब्द विन्यास जिसको कहते हैं। भाषा प्रचलित एवं सहज हो, पर संरचना ऐसी कि पाठक को नहीं लगे। अब ऐसा नहीं है कि कविता में बहुत अधिक अच्छे अच्छे शब्दों का प्रयोग करना है, साहित्यिक शब्दों का प्रयोग करेंगे, नहीं बाबा, ऐसे में तो पाठक वर्ग उसको समझ ही नहीं पाएगा। सरल शब्दों का प्रयोग करना है, लेकिन इस तरीके से कि वो नया लगे। कविता में संकेतों का बड़ा महत्व होता है, इसलिए चिन्हों, चाहे वो अर्धविराम हो, चाहे वो अल्पविराम हो, चाहे कोष्ठक हो, यहाँ तक कि दो पंक्तियों के बीच का खाली स्थान भी कुछ कह सकता होता रहा होता है। वाक्य गठन मतलब वाक्य निर्माण की जो विशिष्ट प्रणालियां होती हैं उन्हें शैली कहा जाता है, इसलिए विभिन्न काव्य शैलियों का ज्ञान भी जरूरी है। छंद के अनुशासन की जानकारी से होकर गुजरना एक कवि के लिए जरूरी है, क्योंकि कविता छंदात्मक होती है। कविता में छंद क्या होते हैं? जिनमें मात्राएं, लयात्मकता, गुणात्मकता या गेयता होती है, उनको छंद कहते हैं। जैसे हमारे दोहा हुए, चौपाई हुए, सोरठा हुए, है ना, आ, सवैये हुए, ये कुछ विशेष मात्राओं को रखते हैं, इनमें नियम होते हैं। छंद मतलब नियम पर आधारित, तो मुक्त छंद भी होती है और छंदबद्ध भी होती है। तो छंद के अनुशासन की जानकारी से होकर गुजरना एक कवि के लिए जरूरी है, तभी आंतरिक लय का निर्माण संभव है या निर्वाह संभव है। जब छंद का ज्ञान होगा तभी कविता धुन या लय में बन पाएगी। कविता छंद और मुक्त छंद दोनों में होती है।
छंदोबद्ध कविता के लिए छंद के बारे में बुनियादी जानकारी आवश्यक है ही। मुक्त छंद में लिखने के लिए भी इसका ज्ञान जरूरी है। कोई मुक्त छंद कैसे होगा जब ये तो पता चले कि छंद क्या है, छंद क्या है तब तो पता चलेगा कि मैं मुक्त छंद लिख रहा हूं। यदि छंद पता ही नहीं होगा तो उसे पता ही नहीं होगा कि मुक्त छंद है या छंदबद्ध है। समझ में आया? कविता समय विशेष की उपज होती है, उसका स्वरूप समय के साथ साथ बदलता रहता है। अतः किसी समय विशेष की प्रचलित प्रवृत्तियों की ठीक ठीक जानकारी भी कविता की दुनिया में प्रवेश के लिए आवश्यक है। कम से कम शब्दों में अपनी बात कह देना और कभी-कभी तो शब्दों या दो वाक्यों के बीच कुछ अनकही छोड़ देना कवि की ताकत बन जाती है। कभी-कभी पाठक वर्ग के लिए कुछ छोड़ देना या पाठक वर्ग को शामिल कर देना भी एक बहुत अच्छे कवि की पहचान है। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। कहानी और नाटक में क्या समानताएं होती हैं? समानताएं पूछा है भाई, सिमिलरिटीज पूछा है। तो कहानी और नाटक, साहित्य के अधिकांश रूपों की तरह नाटक और कथाएं कथानक, परिस्थितियां और द्वंद्व जैसे तत्वों को साझा करते हैं। कहानी में परिस्थिति को कभी-कभी स्पष्ट रूप से प्रकट किया जाता है। जो कहानी है उसमें जो भी है, मतलब परिस्थिति है, वो उसको स्पष्ट रूप से क्लियर कर दिया जाता है, स्पष्ट कर दिया। लेकिन अक्सर एक समय में इसके एक अंश का ही पता चलता है, जैसे कि चरित्र का उल्लेख, चरित्र के बारे में वर्णन, समय या स्थान का मौसम। नाटक में परिस्थितियां पाठकों के लिए मंच निर्देशन करने के लिए बताई जाती हैं और दर्शकों को यह पृष्ठभूमि और वेशभूषा के साथ-साथ बोली जाने वाले संवादों से भी ज्ञात होती है। अब है नाटकीय रूपांतर। नाटक और कथा दोनों ही चरित्र और कथानक को प्रकट करने के लिए नाटकीयता का उपयोग करते हैं। जो नाटक है और कथा मतलब कहानी, दोनों ही चरित्र और कथानक को प्रकट करने के लिए नाटकीयता का उपयोग करते हैं। कहानी में संवादों की मुख्यता रहती है, प्रमुखता रहती है, वही नाटक में भी संवाद या जो भी क्रिया है उसकी मुख्यता रहती है नाटकीयता की। कहानियों में नाटक के समान संवाद और एक्शन होते हैं। चरित्र निर्माण कहानी और नाटक दोनों में पात्रों के चरित्र का न्यूनतम वर्णन और स्पष्टीकरण होता है। पात्र अपने संवादों से अपना चरित्र निर्माण करते हैं, प्रकटीकरण करते हैं और व्याख्या कथाओं और नाटकों दोनों में स्पष्टीकरण क्या क्या है, समानता दोनों में स्पष्टीकरण है, पृष्ठभूमि और प्रेरणा है आदि को खोजने और तय करने की जिम्मेदारी दर्शक या पाठक की होती है कि क्या है इसका, ओके ये संदेश दिया है, तो पाठक वर्ग किस तरह से कहानी या नाटक से जुड़े रहते हैं ये भी उसकी कथा पर आधारित होता है।
क्योंकि सब कुछ स्पष्ट रूप से नहीं बताया गया होता है। प्रत्येक दर्शक या पाठक खुद के लिए कहानी, नाटक की व्याख्या करता है और एक ही नाटक को देखने या एक ही कहानी को पढ़ने वाले किसी अन्य व्यक्ति की तुलना में उसके अनुभव अलग हो सकते हैं। जैसे किसी भी एक नाटक, जैसे मुंशी प्रेमचंद जी का दो बैलों की कथा एक कहानी है, ठीक है, उसको कोई एक व्यक्ति दूसरे तरीके से पढ़ सकता है, दूसरा व्यक्ति किसी अपने अपने तरीके से पढ़ सकता है। तो यहाँ यही लिखा है कि नाटक की एक ही नाटक को देखने या एक ही कहानी को पढ़ने वाले किसी अन्य व्यक्ति की तुलना में उसके अनुभव अलग हो सकते हैं कि कोई उस कहानी को पढ़कर अपने हिसाब से सोचेगा, दूसरा अपने हिसाब से सोचेगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग 60 शब्दों में दीजिए का उल्टा पिरामिड शैली से क्या अभिप्राय है? उल्टा पिरामिड शैली जिसमें प्रमुख अंश सबसे पहले लिखे जाते हैं, फिर उसके बाद धीरे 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 इस तरह से लिखे जाते हैं। समाचार की शैली भी उल्टा पिरामिड है। तो यह समाचार लेखन की सबसे लोकप्रिय, उपयोगी और बुनियादी शैली है। यह शैली कहानी या कथा लेखन की शैली के ठीक उल्टी है, जिसमें क्लाइमैक्स बिल्कुल आखिर में होता है। जो कहानी होती है ना या कथा, उसमें क्लाइमैक्स जो रहता है वो लास्ट में होता है। इसमें किसी घटना, विचार या समस्या के सबसे महत्वपूर्ण तथ्य या जानकारी को सबसे पहले बताया जाता है, जबकि कहानी या उपन्यास में क्लाइमैक्स सबसे एंड में होता है, लास्ट में होता है। उल्टा पिरामिड शैली में कोई निष्कर्ष नहीं होता। उल्टा पिरामिड शैली के तहत समाचार को तीन हिस्सों में विभाजित किया जाता है। सबसे पहला इंट्रो, बीच का है बॉडी और लास्ट है समापन। समाचार के इंट्रो या लीड को हिंदी में मुखड़ा भी कहते हैं। मतलब इंट्रो को क्या कहा जाता है बेटा? इंट्रो को मुखड़ा भी कहा जाता है। इसमें खबर के मूल तत्व को शुरू की दो या तीन पंक्तियों में बताया जाता है। यह खबर का सबसे अहम हिस्सा होता है। जैसे आपने सुना होगा ना, आज के मुख्य समाचारों में आपका स्वागत है, मैं लाली वर्मा स्वागत करती हूं और हम बता देंगे कि आज हम क्या करने वाले। तो इंट्रो वही है, प्रस्तावना या इंट्रोडक्शन, ठीक है। इसके बाद बॉडी में समाचार के विस्तृत ब्यौरे को घटते हुए क्रम में लिखा जाता है। हालांकि इस शैली में अलग से समापन शैली कोई चीज नहीं होती और यहां तक कि प्रासंगिक तथ्य और सूचनाएं दी जा सकती हैं। अगर जरूरी हो तो समय और जगह की कमी को देखते हुए आखिरी कुछ लाइनों या पैराग्राफ को काटकर हटाया भी जा सकता है और उस स्थिति में खबर वहीं समाप्त हो जाती है। इसे उल्टा पिरामिड शैली कहा जाता है क्योंकि इसमें सबसे महत्वपूर्ण तथ्य या सूचना यानी क्लाइमैक्स पिरामिड के सबसे निचले हिस्से में नहीं बल्कि सबसे ऊपर होता है, ठीक है, इसलिए कहा गया है उल्टा पिरामिड शैली।
अब है विशेष लेखन किसे कहते हैं भाई? जो हटकर लिखा गया लेखन वही विशेष लेखन होगा। जो सामान्य लेखन से कुछ हटकर होगा, कुछ अलग होगा, कुछ विशेषता लिए होगा। समाचार पत्रों में विशेष लेखन की भूमिका बताइए। किसी किसी खास विषय पर सामान्य लेखन से हटकर किया गया लेखन, कैसा लेखन? जिसमें राजनीतिक, आर्थिक, अपराध, खेल, फिल्म, कृषि, कानून, विज्ञान और अन्य किसी भी महत्वपूर्ण विषय से संबंधित विस्तृत सूचनाएं प्रदान की जाती हैं, उसको कहते हैं विशेष लेखन। डेस्क समाचार पत्र पत्रिकाओं, टीवी और रेडियो रेडियो चैनलों में अलग अलग विषयों पर विशेष लेखन के लिए निर्धारित स्थल को डेस्क कहते हैं। जो निर्धारित है मतलब कि लिखना है हमें, इस पर लिखना है, इस पर लिखना है, अपराध, खेल, फिल्म, तो जो निर्धारित है उसको कहते हैं डेस्क। और उस विशेष डेस्क पर काम करने वाले पत्रकारों का भी अलग समय होता है। यथा व्यापार तथा कारोबार के लिए अलग, जैसे यदि व्यापार और कारोबार वो किसमें आ जाएगा, आर्थिक क्षेत्र में, तो उसके लिए अलग से होंगे रिपोर्टर्स, तथा खेल की खबरों के लिए अलग डेस्क निर्धारित होते हैं। विशेष लेखन की भाषा शैली सामान्य लेखन से अलग होती है, क्योंकि है ही वो विशेष। इसमें संवाददाता को संबंधित विषय की तकनीकी शब्दावली का ज्ञान होना आवश्यक है। जैसे यदि आर्थिक की बात की जा रही हो, व्यापार की बात की जा रही हो, तो तेजड़िए, इस तरह के शब्दों का प्रयोग होता है। साथ ही यह भी आवश्यक है कि पाठकों को शब्दावली से परिचित कराएं, जिससे पाठक रिपोर्ट को समझ सकें। विशेष लेखन की कोई निश्चित शैली नहीं होती है। विशेष लेखन के अनेक क्षेत्र होते हैं, जैसे अर्थ, व्यापार, खेल विज्ञान, प्रौद्योगिकी, कृषि, विदेश, रक्षा, पर्यावरण, शिक्षा, स्वास्थ्य, फिल्म, मनोरंजन, अपराध, कानून, सामाजिक मुद्दे आदि। इन सब पर विशेष लेखन लिखा जाता है। समझ में आया बेटा? बहुत ध्यानपूर्वक इसको देखिएगा, क्योंकि ये तो आपकी परीक्षा में आने ही आने हैं, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर लगभग साठ शब्दों में लिख दीजिए। का है सरोज के नववधु रूप का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। सरोज स्मृति, हम्म, इसकी माता का देहांत हो चुका था, पिता ने किस तरह से उसको दुल्हन बनाया और जब जब वो दुल्हन बनी तो पिता को किस तरह से याद आ गई। सरोज का विवाह पूर्णतः नए विधि विधान से संपन्न किया गया। सर्वप्रथम मंगल कलश के पावन जल से उसका अभिषेक किया गया। उस समय वह अपने पिता को मंद मंद मुस्काने के साथ देख रही थी। उसके होठों पर बिजली जैसी स्पंदन के समान हंसी की लहर फैल गई थी। उसकी हंसी ऐसी लग रही थी मानो बादलों के बीच बिजली चमक रही हो। उसके हृदय में अपने प्रिय की सुंदर छवि प्रतिबिंबित हो रही थी।
उसके चेहरे पर भावी दाम्पत्य को लेकर सुख का भाव मुखरित हो रहा था। लज्जावश उसकी आंखें झुकी हुई थी तथा उसके होंठों पर कंपन हो रहा था, कांप रहे थे होंठ। नववधु के रूप में सरोज रति के समान सुंदर लग रही थी। रति और कामदेव जो प्रेम की पराकाष्ठा है, जो सुंदरता की पराकाष्ठा है। कवि को उसमें अपनी दिवंगत पत्नी का रूप दिखलाई पड़ रहा था। अगला है वसंत आया। शीर्षक कविता के आधार पर प्रतिपादित कीजिए कि कवि ने मनुष्य की आधुनिक जीवन शैली पर व्यंग किया है। तो उत्तर है वसंत आया। शीर्षक कविता में कवि ने मनुष्य की आधुनिक जीवन शैली पर व्यंग किया है। व्यंग मतलब समझते हो ना, कटाक्ष किया है, उस पर करारा जवाब दिया है। क्यों किया है वो आपने पढ़ी है कि किस तरह से शीर्षक में कवि ने मनुष्य की आधुनिक जीवन शैली पर व्यंग किया है। सभ्यता एवं संस्कृति के विकास के साथ साथ मनुष्य का प्रकृति से संबंध ही टूट गया। उसको लगता है ये संपूर्ण प्रकृति मेरी है, मैं राजा हूं, जैसे चाहूं इसका उपयोग करूं, ठीक है, इसका हनन करूं। क्या शहरीकरण की प्रक्रिया, जनसंख्या के बढ़ते दबाव के कारण वनों का क्षय, क्षय मतलब नाश, नष्ट होना, आधुनिक भौतिकतावादी विचारधारा, वैज्ञानिक यंत्रों से प्रदत्त कृत्रिम दैनिक चर्या, चार दीवारियों में सिमटती हुई मानवीय जिंदगी, मतलब आजकल पड़ोस कल्चर से सब वंचित हैं। उन उसकी प्रकृति और प्राकृतिक परिवर्तनों से वसंत की सूचना पाने की संवेदना को जैसे खत्म ही कर दिया। वसंत आया मतलब चारों तरफ खुशहाली लाया। कहते हैं ऐसा लगता है जैसे सुना होगा ना आपने, मन वृंदावन हो गया, वसंत आ गया, मतलब चारों तरफ सुख समृद्धि आना। कैलेंडर की तारीख से अब कार्यालय में वसंत के आगमन के कारण हुए अवकाश से लोगों को पता चलता है कि वसंत आ गया। वसंत पंचमी की छुट्टी होगी या उस दिन कुछ नए नए कार्यक्रम आयोजन हो जाएंगे, माँ सरस्वती की पूजा होगी, तब चलता है कि वसंत आ गया है। पहले तो अपने आप ही पता चल जाता था कि भाई वसंत आ गया है। ये सच ही एक विडंबना है और यही आधुनिक जीवन शैली पर एक व्यंग्य किया है कवि ने कि वसंत तो आया, लेकिन अब कैलेंडर में तारीख देखकर पता लगाया जा रहा है कि वसंत आ गया है। आखिर क्यों मनुष्य अपने आप में सिमट क्यों रहा है? क्या वो स्वार्थी हो रहा है या मजबूर हो रहा है? क्या कह सकते हैं इसको? ना तो हम स्वार्थी कह सकते हैं, ना मजबूरी कह सकते हैं, लेकिन फिर भी आपाधापी भरी इस दुनिया में व्यक्ति सेल्फ सेंटर्ड हो चुका है और उसको तिथि या इस तरह के ये रीति रिवाज उनसे धीरे धीरे दूर जाता जा रहा है, कटता जा रहा है। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। है प्रश्न, कवि नयन ना तिरपित भेल के माध्यम से विरहणी नायिका की किस मनोदशा को व्यक्त करना चाहता है? विद्यापति के पदों के आधार पर बताइए। विद्यापति, यस, जो प्रमुख कवि माने जाते हैं, जो जिन्होंने किसकी रचना की थी? पद्मावत की, यस, जिस पर एक फिल्म भी बनी है, आपने भी अवश्य देखी होगी। तो अब बताइए कि कवि नयन तिरपित भेल के माध्यम से विरहणी, मतलब जो विरहणी मतलब दूर चला गया है नायक और नायिका है दूर, तो विरहणी नायिका की किस मनोदशा का व्यक्त करना चाहता है, अब हमें बताना है ये। तो देखते हैं, पढ़ते हैं। नायिका विरह की अवस्था में है, विरह मतलब बिछड़ना, ठीक है। वह विरहणी है, उसकी सखियां उससे प्रणय अनुभव के बारे में पूछती हैं। नायिका सखियों से कहती है कि तुम मेरे प्रणय अनुभव के बारे में क्यों पूछती हो? मेरा प्रेम तो नित्य प्रति नूतन रूप ग्रहण करता है। मैं अपने प्रिय के रूप को कई जन्मों से देख रही हूं, पर आज तक आंखें तृप्त नहीं हुई हैं। अर्थात इन आंखों में प्रिय के रूप को बार बार निहारने की इच्छा बनी रहती है। कवि नायिका के प्रेम को विस्तार देता है। संयोग तथा वियोग की दशाओं में नायिका अपने प्रिय की निकटता की अनुभूति हर समय महसूस करती रहती है। भले ही उसका प्रेमी उससे दूर है, परंतु फिर भी उसको लगता है कि वो मेरे निकट ही है। नायिका अपने प्रिय की निकटता की अनुभूति हर समय महसूस करती है। वह मानती है कि उसके प्रिय कृष्ण का रूप क्षण क्षण परिवर्तित होता रहता है। परिवर्तित होते इस रूप इतने मोहक हैं कि नायिका राधा हर रूप को अपने हृदय में बसाना चाहती है, किंतु वह इससे भी तृप्त नहीं होती है, उसको इससे भी शांति नहीं मिलती है। नायिका को लगता है कि उसकी आंखें आज भी अपने प्रिय के उस निरंतर नवीनता धारण करने वाले रूप का दर्शन करना चाहती हैं। कवि विद्यापति ने नयन ना तिरपित भेल, मतलब उसकी आंखों को अभी भी सुकून नहीं मिला है, के माध्यम से विरह श्रृंगार के विराट रूप को व्यक्त करने में सफलता प्राप्त कर चुके हैं कवि, जो प्रेम रस के जाने माने कवि माने जाते हैं। श्रृंगार रस, जिसमें वियोग श्रृंगार और संयोग श्रृंगार। वियोग श्रृंगार मतलब बिछड़ने वाला प्रेम, संयोग श्रृंगार मतलब मिलने वाला प्रेम। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसी एक काव्यांश की सप्रसंग व्याख्या कीजिए। आह वेदना मिली विदाई, मैंने भ्रमवश जीवन संचित, मधुकरियों की भीख लुटाई। छल छल थे संध्या के श्रमकण, आंसू से गिरते थे प्रतिक्षण। मेरी यात्रा पर लेती थी नीरवता अनंत अंगड़ाई। संदर्भ है प्रस्तुत काव्यांश पाठ्यपुस्तक अंतरा भाग दो के देवसेना का गीत शीर्षक पाठ से उद्धृत हैं। इसके रचयिता जयशंकर प्रसाद जी हैं। यह कविता कवि की नाट्य संरचना स्कंदगुप्त के पांचवें अंक के छठे दृश्य का अंश है। छह नंबर का है भैया, बहुत अच्छे से लिखना है, सब कुछ बताना है। जब भी इस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे तो आपको ये बताना होगा कि ये पंक्तियां किस पाठ्य पुस्तक की हैं, कौन से पाठ से ली गई हैं, ठीक है। प्रसंग, स्कंदगुप्त साम्राज्य के अयोग्य एवं विलासी शासक कुमार गुप्त का पुत्र था। ठीक है, कुमार गुप्त का पुत्र था स्कंदगुप्त, जिसने हूण आक्रमणकर्ताओं से मालवा शासक बंधु वर्मा के साथ मिलकर युद्ध किया। इस युद्ध में बंधु वर्मा अपने बांधवों के साथ युद्ध में मारे गए। बंधु वर्मा की बहन देवसेना युद्ध में बच जाती है। सारे बंधु बांधव माने गए ले, मारे गए, लेकिन उसकी बहन देवसेना बच जाती है। स्कंदगुप्त देवसेना से प्रणय निवेदन करता है कि विवाह रचा लो। इस निवेदन को ठुकरा कर वह राष्ट्रहित का पालन करने का निश्चय करती है। क्यों? क्योंकि स्कंदगुप्त उनका शत्रु था। तो देवसेना ने उसके प्रणय निवेदन को अस्वीकार कर दिया। समय के अंतराल में देवसेना के इस निश्चय से उसे कष्ट होता है। प्रणय निवेदन को ठुकराने से अतीत की नादानियों से उत्पन्न देवसेना की वेदना ही इस गीत के माध्यम से व्यक्त हुई है। उसको पछतावा हुआ कि मैंने उसका जो निवेदन था वो क्यों ठुकरा दिया। अब करते हैं व्याख्या। देवसेना के जीवन को उसके यौवन के निश्चय ने अत्यंत आहत किया है। वह व्यथित हो वह कह रही है कि प्रणय निवेदन को ठुकराने के कारण उत्पन्न उसकी वेदना उसके जीवन के अंतिम क्षणों तक उसके साथ रहेगी। सोचती है काश काश कि मैं प्रणय निवेदन स्वीकार कर लेती तो आज मेरी हालत ऐसी ना होती। स्कंदगुप्त के प्रणय को भ्रमवश तथा अज्ञानतावश स्वीकार नहीं करने के कारण ही उसकी इस वेदना को आकार मिला। जीवन संध्या में उसकी आंखें पीड़ा से छल-छला उठी। जब कोई दुखी होता है तो कैसे ही आंखों में आंसू भर जाते हैं, भले ही टपके ना टपके लेकिन आंखें भर आती हैं। उसके आंसू उसकी जीवन संध्या में श्रम कण के समान प्रतिक्षण गिर रहे थे। देवसेना ने जीवन के भोगों को ठुकराकर संघर्ष की राह पर कदम बढ़ाया है। सारी सुख सुविधाएं उसको प्राप्त हो सकती थी, परंतु उसने नादानीवश कह लीजिए और स्कंदगुप्त के परिणय निवेदन को ठुकरा दिया। उस पथ पर जीवन संध्या में उसे असफलताएं मिली। देवसेना के जीवन के अंतिम पड़ाव पर अनंत शांति उसके साथ है। अनंत खामोशी से घिरी हुई देवसेना वेदना के गहरे सागर में डूबी हुई है। उसके पास सिर्फ वेदना है, सिर्फ दुख है, सिर्फ निराशा है, सिर्फ पछतावा है। अब है दूसरी पोयम, या हम उसका करेंगे या इसका परीक्षा में, अभी तो हम दोनों का कर रहे हैं। देखा विवाह आमूल नवल, तुझ पर शुभ पड़ा कलश का जल। देखती मुझे तू हंसी मंद, होठों में बिजली फंसी स्पंद। उर्मे भर झुली छवि सुंदर, प्रिय की अशब्द श्रृंगार मुखर। तू खुली एक उच्छ्वास संग, विश्वास स्तब्ध बंध अंग अंग। नत नैनों से आलोक उतर, कांपा अधरों पर थर थर थर। होंठ कपते हैं ना, उसका वर्णन किया है। अब देखते हैं, हम देखते हैं सबसे पहले संदर्भ, फिर प्रसंग, उसके बाद व्याख्या की जाती है। प्रस्तुत काव्यांश पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग दो के सरोज स्मृति पाठ से उद्धृत है।
सरोज स्मृति कविता के कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं। यह अंश निराला के काव्य संग्रह अनामिका तथा उनके राग विराग नामक एक अन्य काव्य संग्रह में संकलित है। वास्तव में यह कविता एक शोक गीत है, दुख भरा गीत। प्रसंग है, कवि निराला अपनी पुत्री की असमय मृत्यु से दुखी हैं। पुत्री सरोज की स्मृति में वे अतीत में घटित हुए उसके विवाह आयोजन का चित्रण प्रस्तुत काव्यांश में कर रहे हैं। उनकी पुत्री का देहांत हो चुका है, लेकिन वो अपनी स्मृतियों में जब उसका विवाह हुआ था कितनी सुंदर वो लगी थी, उसका उन्होंने सरोज स्मृति, सरोज स्मृति मीन्स उसकी यादों को इस कविता के माध्यम ने, माध्यम से कवि ने दिखाया है। कवि निराला की पुत्री के विवाह समारोह का आयोजन पूरी तरह से नई पद्धतियों से आयोजित किया गया। विवाह के अवसर पर उनकी पुत्री के ऊपर मंगल कलश के पवित्र जल से जल को डाला जा रहा था। उस समय उनकी पुत्री उन्हें देखकर मंद मंद हंस रही थी। ऐसा लग रहा था मानो वह अपने पिता से कुछ कहना चाहती थी, जिससे उसके होठों में बिजली के समान कंपन उत्पन्न हो रहा था। उसकी हंसी को कवि ने बादलों से आच्छादित, आच्छादित मतलब जब पूरा बादल, आसमान पूरी तरह से बादलों से घिर जाता है, तो आच्छादित आकाश में विद्युत की चमक के समान बताया है। ऐसा लग रहा था मानो उसके प्रसन्न अधरों के कंपन में बिजली की चमक फंस सी गई हो। उसके हृदय में उसके प्रियतम की सुंदर छवि बसी हुई थी, जिसे शब्दों से व्यक्त नहीं किया जा सकता था। वह उसके श्रृंगार के माध्यम से व्यक्त हो रहा था। उनकी पुत्री ने एक गहरी सांस ली, जो उसके विवाह उपरांत पराये बन जाने की भावना से उत्पन्न उसकी आह को प्रकट कर रही थी। अर्थात वो ये भी समझ रही थी कि मैं अपने प्रिय से मिलूंगी, साथ ही साथ मैं अपने पिता से बिछड़ भी जाऊंगी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर लगभग 40 शब्दों में आपको लिखना है, ठीक है। पहला है, पंडित रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य के प्रति झुकाव किस तरह बढ़ता गया? मतलब हिंदी साहित्य के प्रति पंडित रामचंद्र शुक्ल किस तरह से अपने आप को हिंदी साहित्य में जोड़ते गए, किस तरह से उनकी रचनाएं जब उन्होंने की, किस तरह से उनकी शब्दावली से, बहुत सुंदर शब्दावली से अच्छे साहित्य की रचना होती गई। जिस चीज में या जिस काम में हमारा मन, इंटरेस्ट पूरी तरह से लग जाता है, उस काम में हमें सफलता मिलती है, ठीक है। तो लेखक के पिता हिंदी और फारसी के अच्छे ज्ञाता थे। सबसे पहला वातावरण जो हमारे परिवार का वातावरण रहता है, उसका ही प्रभाव एक बालक पर पड़ता है। तो ऐसा ही हुआ पंडित रामचंद्र शुक्ल के साथ। लेखक के पिता हिंदी और फारसी के अच्छे ज्ञाता थे। घर पर रामचरितमानस तथा रामचंद्रिका रामचंद्रिका को वह चित्ताकर्षक ढंग से सुनाते थे। फारसी कवियों की उक्तियों को हिंदी कवियों की उक्तियों से मिलाते मिलाने में उन्हें अत्यधिक आनंद आता था। परिवार का यह साहित्यिक माहौल लेखक के बाल मन पर प्रभाव डालने वाला सहायक सिद्ध हुआ। इसी कारण लेखक का साहित्य के प्रति झुकाव रहा। जैसे जैसे वह बड़ा हुआ उसकी झुकाव उसका झुकाव हिंदी साहित्य की तरफ बढ़ता गया, क्योंकि परिवेश ही ऐसा मिला था। उनके पिता स्वयं भी साहित्य से जुड़े हुए व्यक्ति थे। क्लियर हुआ? भारत जीवन प्रेस के मालिक रामकृष्ण वर्मा लेखक के पिताजी के मित्र थे। उनके पिता के पास भारत जीवन प्रेस की पुस्तक आती थी। इसके अतिरिक्त, मतलब इसके अलावा, वे केदारनाथ जी पाठक के हिंदी पुस्तकालय से पुस्तकें लाकर पढ़ने भी लगते थे। और साथ ही साथ किशोर अवस्था में उन्हें समान उम्र वाले हिंदी प्रेमी लोगों की मंडली में शामिल होने का मौका भी मिल गया। जब अवसर सही मिल जाते हैं तो अपने आप हमारे हुनर को और बढ़ावा मिलता है। इस मंडली में नए पुराने लेखकों के विषय में चर्चा होती रहती थी। साथ ही वह लिखने पढ़ने की हिंदी में बातचीत करने लगे। इस प्रकार धीरे धीरे लेखक का झुकाव हिंदी साहित्य के प्रति बढ़ता गया। देखो यहाँ पर लिखा है कि वह लिखने पढ़ने की हिंदी में बातचीत करने लगे। बहुत बड़ी बात छिपी है बेटा यहाँ पर कि जिस तरह का हमारा व्यवहार होता है उसी तरह का हम लिखते भी हैं, सोचते भी हैं, कल्पना भी करते हैं। यदि मैं बात करूं कि भाई परीक्षा आपको देनी है इसलिए मैं सब ये बता रही हूं ताकि आप परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त कर पाओ, लेकिन बेटा कुछ चमत्कार नहीं होगा वहां। आपको खुद पर भरोसा रखना होगा। भरोसा कैसे आएगा? अभ्यास से। जब अच्छे अच्छे शब्दों का हम बोलचाल भाषा में भी प्रयोग करेंगे ना, तो उस समय अधिक सोचना नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो शब्द हमारे पास सेव रहेंगे। ठीक है, तो हमारी व्यवहारिक भाषा भी इतनी अच्छी होनी चाहिए कि हमें अत्यधिक सोचने की आवश्यकता ही नहीं पड़े। बोलचाल की भाषा कुछ और ही होगी और लिखने की भाषा कुछ और ही होती है, तो उस समय तो सोच सोच कर रह जाएंगे, लेकिन अच्छे शब्द नहीं आएंगे। इसलिए मैं आपसे कहती हूं कि अपनी व्यवहारिक भाषा को समृद्ध कीजिए, लिखित भाषा अपने आप समृद्ध हो जाएगी। ठीक है, अगला है थाना मिहिंगपुर स्टेशन पहुंचने के बाद हरगोबिंद का मन भारी क्यों हो गया? मन भारी हो जाना मतलब समझ रहे हो ना आप कि कभी दुखी हो जाना, कभी रुआसा सा हो जाना, क्या हो जाना। स्टेशन पर पहुंचते ही हरगोबिंद का मन भारी हो गया था। एक ओर वह बड़ी बहू के दुख से दुखी था, वहीं दूसरी ओर उसे अपने गांव की इज्जत की भी चिंता थी। यदि वह बड़ी बहू के संदेश को उनके परिवार वालों को सुनाता है तो वह अपने गांव वापसी चली जाएगी।
और हरगोबिंद के गांव की बदनामी होगी। इस प्रकार वह मानसिक उलझन में फंसा हुआ था कि क्योंकि बड़ी बहू ने तो आदेश दे दिया था, या तो ऐसा या तो वैसा, नहीं तो मैं मायके चली। अक्सर ऐसा हो जाता है। हमने एक और कहानी पढ़ी थी, है ना, इस तरह के हम रवैये देखते रहते हैं। अब है कि कटिहार स्टेशन से जलालगढ़ तक वह 20 कोस पैदल चलकर आया। कोस मतलब लगभग एक कोस में डेढ़ किलोमीटर शामिल होते हैं, जिस कारण वह शारीरिक रूप से इतना अधिक थक चुका था कि अर्ध चेतनावस्था जैसे बेहोशी में ही पहुंच गया हो। उसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि वह किस जगह पहुंच गया है। अतः हरगोबिंद को कई तरह के शारीरिक और मानसिक कष्ट सहन करने पड़े। यह सब उसने अपने गांव की बड़ी बहू के लिए किया क्योंकि वह उनका बहुत आदर करता था। अब ऐसा नहीं है कि भाई आ, आदर सम्मान होता है तो कभी-कभी जिसके प्रति हमारे आदर सम्मान की भावना रहती है ना, तो हम भी कभी-कभी मन महसूस कर रह जाते हैं, अपने आप जो कुछ कहना भी चाहते हैं ना तब भी हम नहीं कह सकते सम्मानवश, ठीक है। ऐसा ही हुआ हरगोबिंद के साथ भी। अगला प्रश्न है, गंगा पुत्र के लिए गंगा मैया ही जीविका और जीवन है, कैसे? हम्म क्या हम बात कर रहे हैं गंगा पुत्र भीष्म की <laughs> या फिर हम बात कर रहे हैं भक्तों द्वारा मनौतियों के दीपक दिए गंगा की धारा में प्रवाहित किए जाते हैं, दीपदान किए जाते हैं ना। इन दियों में फूलों तथा पैसों को रखकर बहाया जाता है। स्थानीय तैराक, जिसे लेखिका ने गंगा पुत्र कहा है, किसको गंगा पुत्र कहा है? स्थानीय तैराकों को लेखिका ने गंगा पुत्र कहा है। उन दोनों में से पैसे निकालकर अपनी जीविका चलाते हैं, जीवन यापन करते हैं। दोने में पैसे निकालते समय कभी-कभी उन गंगा पुत्रों के लंगोट में आग भी लग जाती है, क्योंकि दिए भी जल रहे होते हैं, कष्ट भी रहता है, है ना। आ, किंतु वह निर्भीक होकर उसी कार्य में लगे रहते हैं, क्योंकि इन्हीं पैसों से उनका परिवार पलता है। लेखिका ने गंगा पुत्र के लिए गंगा मैया को ही जीविका तथा जीवन का सहारा माना है। वे दोने में डाली गई रेजगारी इकट्ठा करते हैं तथा उनकी पत्नियां कुशा घाट पर खुले पैसे पैसों से बंधे रुपए बनाती हैं। यही उनकी आजीविका का माध्यम है। इस प्रकार गंगा पुत्रों का जीवन बड़ा ही कष्टपूर्ण एवं जोखिम से भरा होता है, क्योंकि अपने जान का दाव लगा देते हैं वो छोटे-छोटे या कुछ पैसों को एकत्रित करने के लिए, जिनसे उनका जीवन यापन चलता है। प्रश्न है तेरहवां, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर सप्रसंग व्याख्या करनी है। अभी हमने की थी काव्यों की व्याख्या, अब हम करेंगे गद्यों की व्याख्या, ठीक है। उत्तर हमारा मतलब ये जो प्रश्न है वो रहेगा पूरा छह नंबर का, तो हमें इसमें भी बताना होगा कि ये जो पंक्तियां हैं वो कौन से चैप्टर से ली गई हैं, पार्ट से ली गई हैं, लेखक कौन है। क्लियर।
पिता और अध्यापक इस चिंता में लगे थे कि देखें यह पढ़ाई का पुतला कौन सी पुस्तक मांगता है। बालक के मुख पर विलक्षण रंगों का परिवर्तन हो रहा था। हृदय में कृत्रिम और स्वाभाविक भावों की लड़ाई की झलक आंखों में दिख रही थी। कुछ खास कर गला साफ कर नकली पर्दे के हट जाने पर स्वयं विस्मित, विस्मित मीन्स आश्चर्यचकित होकर बालक ने धीरे से कहा, लड्डू। पिता और अध्यापक निराश हो गए। इतने समय तक मेरा श्वास घुट रहा था, अब मैंने सुख से सांस भरी। उन सब ने बालक की प्रवृत्तियों का गला घोंटने में कोई कमी नहीं रखी थी, पर बालक तो बच गया। कहते हैं ना, जाको राखे साइयां मार सके ना कोई, बाल ना बांका कर सके जो जग बैरी होए। उसके बचने की आशा है क्योंकि वह लड्डू की पुकार जीवित वृक्ष से, जीवित वृक्ष के हरे पत्तों का मधुर मरमर था। मरमर मीन्स आवाज। मेरे काठ की अलमारी की सिर दुखाने वाली खड़खड़ाहट नहीं। संदर्भ, प्रस्तुत गद्यांश पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग दो में संकलित सुमिरनी के मन के पाठ में शामिल लघु निबंध बालक बच गया से उद्धृत है। यह प्रसिद्ध निबंधकार चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी की रचना है। प्रसंग, इस गद्यांश में प्राध्यापक के पुत्र की विद्वता से चकित लोगों के बीच विस्मय की स्थिति तथा बच्चे द्वारा लड्डू की मांग करने का वर्णन किया गया है। साथ ही बच्चे में बाल सुलभ स्वाभाविकता के बचे रहने पर लेखक ने खुशी प्रकट की है। व्याख्या देखते हैं। लेखक एक विद्यालय के वार्षिक उत्सव में अतिथि की हैसियत से शामिल होते हैं। वहां उन्होंने प्राध्यापक के पुत्र से पूछे जाने वाले प्रश्न तथा बच्चे के उत्तर से विस्मित होते लोग देखे। बच्चे से पूछे जाने वाले प्रश्न उस बच्चे की स्वाभाविकता का गला घोंटने वाली उसकी आयु के स्तर से बहुत ऊंचे प्रतीत हो रहे थे। किसी छोटे से बालक से यदि आप बड़े-बड़े सवाल करेंगे और यदि वो उत्तर नहीं दे पाएगा तो उसकी हम क्या कहेंगे, अरे इसे कुछ नहीं पता। ठीक है, तो जिस तरह का मानसिक स्तर है उसी तरह के प्रश्न पूछे जाना चाहिए। एक वृद्ध महाशय द्वारा बच्चे के जवाबों से प्रसन्न होकर उसे कुछ मांगने को कहता है, जिससे बच्चे के चेहरे पर कृत्रिमता तथा स्वाभाविकता का प्रभाव होने लगता है। किंतु जल्दी ही उसकी स्वाभाविकता का उदय हुआ और उसने लड्डू की मांग की। उसके इस उत्तर से उसके पिता तथा अध्यापक निराश हो गए, लेकिन लेखक प्रसन्न हुआ। लेखक मानता है कि शिक्षा मनुष्य तथा मनुष्यता के विकास की प्रक्रिया है। शिक्षा क्या है? विचारों का माध्यम भी है और विचार उत्पन्न होंगे उसका माध्यम भी शिक्षा ही है, अर्थात मनुष्य और मनुष्यता। एक छोटे से बच्चे को बड़ी-बड़ी बातें रटा दी जाती हैं, किंतु इससे उसका स्वाभाविक विकास अवरुद्ध हुई होगा, मतलब उसमें बाधाएं आएंगी, वो अपना स्वाभाविक विकास नहीं कर पाएगा। लेखक को उस बच्चे की लड्डू की मांग जीवित वृक्ष के हरे पत्तों की मधुर आवाज की तरह प्रतीत हुई। यह जीवित वृक्ष के हरे पत्तों की मधुर आवाज है, सूखे काठ की अलमारी की सिर को पीड़ा देने वाली खड़खड़ाहट नहीं है।
आशा यह है कि यह बालक की स्वाभाविक प्रवृत्ति है, दिखावे के लिए रटा रटाया उत्तर नहीं है। यदि माता पिता पहले रटा देते, कोई कुछ कहे तो कुछ कहना मत, ऐसा मत करना, वैसा मत करना, ठीक है, लेकिन उसने अपना स्वाभाविक उत्तर दिया। क्लियर हुआ? चौदहवां प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर लगभग साठ शब्दों में दीजिए। तीन नंबर, नदियों पर सीमेंट कंक्रीट के विशाल बांध आदि के अंधाधुंध निर्माण को हम विकास का नाम देते हैं। ऐसा सोचना पर्यावरण के हित में नहीं है। अपने उत्तर के पक्ष में तर्क दीजिए। उत्तर है, पश्चिमी देशों की देखा देखी आज भारत की नदियों पर भी सीमेंट कंक्रीट के विशाल विशाल बांध तैयार किए जा रहे हैं, किंतु इन बांधों के कारण, बांध समझते हो ना, डैम, इन बांधों के कारण सदा नीरा सदियां नालों में बदलती जा रही हैं और उनके अस्तित्व पर प्रश्न उठने लगे हैं। निश्चय ही इन निर्माणों को पर्यावरण के अनुकूल नहीं कहा जा सकता कि निर्माण बांधों का किया जा रहा है, लेकिन नदियां दूषित होती जा रही हैं, नालों में परिवर्तित होती जा रही हैं। इसके समर्थन में हम निम्नलिखित तर्क प्रस्तुत कर रहे हैं। पहला है, बांधों के निर्माण से नदियों का पानी घट जाता है और ये नालों में रूपांतरित हो जाती हैं। दूसरा, नदियों पर बांध बनाने से उनका जल स्तर कम हो जाता है, जो वाटर लेवल है वो कम हो जाता है, जिससे नदियों पर निर्भर रहने वाले लोगों का जीवन अस्त व्यस्त हो जाता है और ये वहां से पलायन करने लगते हैं। पलायन मतलब वहां से जाने लगते हैं। तीसरा, बांधों के निर्माण के फलस्वरूप जल के कम हो जाने से नदियों में रहने वाले जीव जंतुओं को अपना जीवन खोना पड़ता है, जिससे प्राकृतिक विविधता और पर्यावरण संतुलन पर भी बुरा या प्रतिकूल असर पड़ता है। ठीक है। चौथा है, बांधों के निर्माण से नदियों का पानी घट जाता है, जिससे पेयजल की समस्या आ खड़ी हो जाती है, पीने योग्य पानी नहीं मिल पाता। अगला है, बांधों के बनने से फल बनने के फलस्वरूप उपजी स्थिति के कारण जलवायु चक्र पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। जो मौसम का इकोसिस्टम है ना, जो साइकिल है ना, वाटर साइकिल हो या जो भी, जैसे हम फोटोसिंथेसिस की क्रिया के बारे में हम जानते हैं, ठीक है, इस पर भी विपरीत प्रभाव पड़ता है और ऋतुओं का कार्यकाल भी बिगड़ जाता है। साथ ही साथ अगला है कि बांधों के निर्माण के दुष्परिणाम स्वरूप नदियों के नालों में बदलने के कारण वातावरण में विषैली गैसों गैसों की मात्रा बढ़ जाती है, जिसका प्रतिकूल प्रभाव प्राणी जगत पर पड़ता है। जब विषैली गैस आएंगी तो जिएगा कैसे मानव। अगला है, बांधों के निर्माण के दौरान संबद्ध बस्तियों को हटाया जाता है, क्योंकि बांधों का निर्माण किया है, अब बस्तियों को हटाना पड़ेगा तो वो लोग क्या करेंगे बेचारे, जिससे वहां रहने वाले लोगों का जीवन बुरी तरह से प्रभावित हो जाता है और उनको विस्थापित होना पड़ता है। साथ ही साथ अगला है कि नदियां हमारी धरोहर हैं, इन पर बांधों का निर्माण कर हम इन्हें नालों में बदल देते हैं, जिससे इनकी प्राचीन पहचान ही खो जाती है। तो हमें विकास तो करना है, लेकिन किसी की हानि पहुंचाकर हम अपने विकास को प्राप्त कभी नहीं कर सकते हैं।
अगला प्रश्न है, विस्कोहर की माटी लेखक के मन में क्यों बस गई? किन्हीं दो कारणों का उल्लेख करना है। विश्वनाथ अर्थात लेखक को अपना गांव विस्कोहर सबसे प्रिय लगता है क्योंकि उसके बचपन की सारी मधुर स्मृतियां बिस्कोहर की माटी से जुड़ी हुई हैं। यूं तो बिस्कोहर की माटी के लेखक के मन में बस जाने के कई कारण हैं, किंतु यहाँ उनमें से सिर्फ दो प्रमुख कारणों का ही उल्लेख किया जा रहा है। पहला ये कि शैशव अवस्था में मां के साथ गुजारे गए वो सुखद क्षण, और जो भी जिसका जहां जन्म होता है वो अपनी जन्मभूमि से हमेशा जुड़ा रहता है, चाहे वो देश में रहे या विदेश में, अपनी जन्मभूमि तो उसे कभी ना कभी खींच ही लाती है। ऐसा ही वह है कि किस तरह से वो दूध पीता था, रोता था, माँ को टीसता था, मारता था, कभी तंग आकर माँ भी उसे मार देती थी। इससे मतलब खटिया पर लेटी लेटी माँ जब उसे दूध पिलाती तब वह दूध के साथ चांदनी भी पीता रहता था। छोटे भाई के जन्म के बाद माँ के दूध से उसका रिश्ता जैसे टूट गया, क्योंकि अब वो छोटी सी उम्र में बड़ा भैया बन गया। ठीक है, बिस्कोहर की मिट्टी में बिताए गए इन सुखद क्षणों की स्मृतियां लेखक के मस्तिष्क में आज भी विद्यमान हैं और हमेशा रहेंगी। इस कारण बिस्कोहर की माटी लेखक के मन में बसी हुई है और वो हमेशा बसी रहेगी। दूसरा है अपने से 10 वर्षीय बड़ी औरत के प्रेम में खो जाने की स्मृति। बालक विश्वनाथ जब 10 वर्ष का था तब वह अपने एक रिश्तेदार के यहाँ खुद से 10 वर्ष बड़ी युवती को पहली बार देखने पर उसके सौंदर्य पर मोहित हो गया। उसे नहीं पता क्या है, लेकिन वो अच्छी लगी। ठीक है, तब उसे देख विश्वनाथ को ऐसा आभास हुआ जैसे वह औरत ना होकर जूही की लता बनी चांदनी हो, अपनी खुशबू चारों ओर बिखेर रही है। दूर स्थित मूर्त वस्तु को इस प्रकार अपने पास सजीव रूप में पाने को लेखक ने तदाकार परिणति माना है। संयोगवश जब वह युवती बिस्कोहर में ही ब्याह कर लाई जाती है तब विश्वनाथ कई बार उससे मिलने जाता है और अंततः हिम्मत जुटाकर अपने मन की बात उससे कह ही डालता है, जो तुम्हें पा जाएगा वह जरूर पागल हो जाएगा। प्रेम और भावुक संवेदना से परिपूर्ण बचपन की इन मधुर यादों को लेखक बड़े होने पर भी नहीं भुला पाता, क्योंकि उन सुखद क्षणों की स्मृतियां उसके मन में हमेशा के लिए जगह बना लेती हैं जो भूल कर भी उसको भुला नहीं सकता है। तो प्यारे विद्यार्थियों, आशा करती हूं ध्यानपूर्वक आपने सुन लिया है। सुन लिया है तो परीक्षाओं के लिए आप तैयार हो चुके हैं। मैं तो आपसे बस यही कहूंगी कि बने रहो magnet brains पर, जो आपको सभी विषय की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन के साथ साथ परीक्षाओं की तैयारी कराने में भी सबसे आगे है। प्यारे विद्यार्थियों, आ गई है magnet brains की बुक्स और ई बुक्स, जो आपको ना केवल परीक्षाओं हेतु ही तैयार करेंगी, बल्कि आगे जो भी आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स देंगे उनमें भी आपको पूरी तरह से सफलता प्रदान करेंगी। डिस्क्रिप्शन में जाओ, लिंक दी है, उस पर क्लिक करो, फॉर्म फिल करो और बुक्स के बारे में जानकारी प्राप्त करो। चलो मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। Bye, thank you so much.